हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप लोग का EXAM NEWS BY-JK में। तो दोस्तों आप लोगों की बहुत सारी डिमांड हो रही थी कि सर speedy करवा दीजिए, speedy करवा दीजिए। तो दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए speedy book का जो है फुल सॉल्यूशन जो है इसमें कवर करने वाले हैं इस वीडियो में। तो दोस्तों आप लोगों को उन्नीस सौ बानवे से दो हज़ार बीस तक अब तक जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं सारे क्वेश्चन जो है दोस्तों आप लोगों को इस वीडियो के सीरीज के माध्यम से करवाया जाएगा। ये part 1 video है दोस्तों। अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा तो दोस्तों आप लोग प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और अगले पार्ट के लिए आप कमेंट कीजिएगा। तो, तो दोस्तों आज हम आप लोगों के लिए लेकर के आए हैं speedy का फुल सॉल्यूशन। पूरा speedy book आप लोगों को इस वीडियो में पढ़ाया जाएगा। उन्नीस सौ बानवे से लेकर के दो हज़ार बीस तक अब तक जितने भी प्रश्न पूछे गए हैं सारे प्रश्न को इस वीडियो में कवर किया जाएगा दोस्तों। तो आप लोग इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखें ताकि सारा क्वेश्चन जो है आप लोगों को क्लियर हो पाए। दोस्तों अगर आप लोग कहीं ट्रेवल कर रहे हैं या फिर कहीं जा रहे हैं और आप चाह रहे हैं कि हमारा पढ़ाई भी होते रहे तो आप लोग इस वीडियो को चालू करके हेडफोन अपना कान में लगा सकते हैं और आसानी से सारी चीज़ों को आप लोगों को इतना आसानी से बताया गया है इस वीडियो में कि सारा चीज़ आप सुनते सुनते भी याद कर सकते हैं। तो इसीलिए ये वीडियो आप लोग के लिए बहुत ही लाभकारी होने वाला है दोस्तों। तो आप कहीं भी किसी भी स्थिति में हैं इस वीडियो के, के माध्यम से आप लोग आसानी से जो है पढ़ाई कर सकते हैं। तो चलिए हम लोग इस वीडियो को शुरू करते हैं और इस वीडियो में दोस्तों हम लोग पूरे speedy को कवर करेंगे। तो पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि जनगणना संघ सूची के अंतर्गत वर्णित है। तो इसे आप याद रखिएगा, हम लोग जानते हैं तीन सूची होती हैं, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची, जिसमें से जनगणना जो है वह संघ सूची के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का संविधान भारत को राज्य संघ के रूप में वर्णित करता है। तो भारत का संविधान जो है भारत को राज्य संघ के रूप में वर्णित करता है, तो इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मछलियों के यकृत तेल में विटामिन डी की प्रचुरता होती है। तो मछलियों के जो यकृत से जो तेल निकाला जाता है उसमें कौन से विटामिन का प्रचुरता है दोस्तों? तो, तो विटामिन डी की प्रचुरता होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। क्षुद्र ग्रह मंगल और बृहस्पति के बीच देखे जाते हैं। तो इसे आप देख सकते हैं कि हम लोगों का जो क्षुद्र ग्रह है वो मंगल और बृहस्पति इन्हीं दोनों ग्रहों के बीच में वह भी साथ में चक्कर लगाते रहता है। तो याद रखिएगा कि क्षुद्र ग्रह मंगल और बृहस्पति के बीच देखे जाते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुलबुल परियोजना झेलम नदी पर स्थित है। तुलबुल परियोजना कौन सी नदी पे है दोस्तों? झेलम नदी पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबरनामा के लेखक बाबर हैं। तो बाबरनामा जो थी वह एक बाबर के द्वारा लिखी गई आत्मकथा थी। वह बाबर जो है अपने जीवनी के बारे में इस बाबरनामा में लिखता है। तो बाबरनामा जो है बाबर की आत्मकथा थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस जो है 8 मार्च को मनाया जाता है। तो इसे याद रखिएगा आप, अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रकाश वर्ष दूरी का मात्रक है। तो प्रकाश वर्ष किसका मात्रक है? दूरी का मात्रक है, इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानव शरीर का सामान्य तापमान 37 डिग्री सेंटीग्रेड होता है। तो सेल्सियस में अगर बात करें तो 37 डिग्री सेंटीग्रेड होता है, और अगर फ़ारेनहाइट में बात करें तो 98.6 डिग्री फ़ारेनहाइट मान होता है शरीर के तापमान का। तो सेल्सियस में भी आप याद रखिएगा और फ़ारेनहाइट में भी याद रखिएगा, दोनों में से कोई भी क्वेश्चन पूछ सकता है आपसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतिम मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर द्वितीय था। तो मुगल सम्राट का अंतिम बादशाह जो था वह बहादुर शाह जफर द्वितीय था। और भारत छोड़ो आंदोलन का नारा महात्मा गांधी ने दिया था। तो भारत छोड़ो आंदोलन जो चलाया गया था वह महात्मा गांधी के द्वारा चलाया गया था। राशियों की कुल संख्या की अगर बात करें तो राशियों की कुल संख्या 12 है। तो इसे भी आप याद रखिएगा कि राशियों की कुल संख्या कितना है, तो राशियों की कुल संख्या 12 है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। एंजाइम मूल रूप से प्रोटीन है। तो एंजाइम मूल रूप से क्या होते हैं? प्रोटीन होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह शुक्र है। तो यहाँ से कई क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सौर मंडल का जैसे कि सबसे चमकीला ग्रह की बात करें तो शुक्र है, सबसे गर्म ग्रह की भी बात करें तो सबसे गर्म ग्रह भी शुक्र ही है। लेकिन अगर सूर्य के सबसे नजदीक के ग्रह की बात करें तो वह बुध हो जाता है। लेकिन बुध जो है सूर्य के नजदीक होते हुए भी गर्म उतना नहीं है और गर्म ग्रह के श्रेणी में शुक्र ही आता है। तो सबसे गर्म ग्रह शुक्र ही है और शुक्र को पृथ्वी की बहन भी कहा जाता है। सुबह का तारा और सांझ का तारा भी शुक्र को कहा जाता है। तो ये सारे क्वेश्चन आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। बिंदुसार मौर्य वंश का शासक था। तो बिंदुसार के बारे में याद रखिएगा, यह मौर्य वंश के शासक थे। लिंगराज मंदिर भुवनेश्वर में स्थित है। तो लिंगराज का मंदिर कहाँ है? भुवनेश्वर में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मकाऊ की मुद्रा पटाखा है। कई बार क्वेश्चन पूछा गया है दोस्तों, तो याद रखिएगा मकाऊ की मुद्रा क्या है? पटाखा है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिनेमा का आविष्कार निकोलस और जीन लुथिये ने किया था। सिनेमा जो हम लोग देखते हैं उसका आविष्कार जो है निकोलस और जीन लुथिये के द्वारा किया गया था। पृथ्वी का एकमात्र उपग्रह चंद्रमा है। तो इसे आप याद रखिएगा, जानते भी होंगे आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हर्ष का, हर्ष जो थे वह बाणभट्ट, हर्ष का राजकवि बाणभट्ट था।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हर्ष का राजकवि बाणभट्ट था। तो हर्ष के दरबार के जो राजकवि थे वह बाणभट्ट थे, तो इनके बारे में भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। हाइड्रोजन बम का आविष्कार जो है एडवर्ड टेलर के द्वारा किया गया है, तो इसे आप याद रखिएगा दोस्तों। हाइड्रोजन बम, बम का आविष्कार किसके द्वारा किया गया? एडवर्ड टेलर के द्वारा किया गया है। विश्व स्वास्थ्य दिवस 7 अप्रैल को मनाया जाता था, तो इसे आप याद रखिएगा। अभी ऊपर हम लोग पढ़े अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 8 मार्च को मनाया जाता है, वहीं विश्व स्वास्थ्य दिवस जो है 7 अप्रैल को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिण अमेरिका में चारागाह को पंपास कहा जाता है, यानी कि दक्षिण अमेरिका के घास के मैदान को क्या कहा जाता है? पंपास कहा जाता है, तो इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में प्रथम स्वर्ण मुद्राएं यूनानियों के द्वारा चलाया गया था। तो भारत में सबसे पहले अगर स्वर्ण मुद्रा चलाया गया तो वह यूनानियों के द्वारा चलाया गया था, तो इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बदरुद्दीन तैयब जी थे। तो इनका नाम आप देख सकते हैं कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष की अगर बात करेगा तो वह बदरुद्दीन तैयब जी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्य अपहरण नीति। राज्य अपहरण नीति को हम लोग हड़प नीति के नाम से भी जानते हैं, जो कि लॉर्ड डलहौजी के द्वारा लाया गया था। तो इसे आप याद रखिएगा, अंग्रेज के समय में लाया गया यह राज अपहरण नीति, जिसे कि हड़प नीति के नाम से जाना जाता है, जो कि लॉर्ड डलहौजी के द्वारा लाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक अपक्षय का सिद्धांत जो है दादा भाई नौरोजी के द्वारा दिया गया था और इसी में सबसे पहले इन्होंने प्रति व्यक्ति आय 20 रुपये बताया था। तो प्रति व्यक्ति आय की गणना भी सबसे पहले दादा भाई नौरोजी के द्वारा ही की गई, जिसमें कि वह प्रति व्यक्ति आय 20 रुपया सबसे पहले बताए थे। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोगों का क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्यसभा में मनोनीत सदस्यों की अधिकतम संख्या की अगर बात करेगा तो 12 होते हैं। राज्यसभा में मनोनीत अधिकतम संख्या 12 होते हैं, जबकि अगर लोकसभा में मनोनीत संख्या की बात करें तो लोकसभा में 2 सदस्य मनोनीत किए जाते हैं। तो इसे आप याद रखिएगा, अगर दोनों सदनों की बात करें तो दोनों सदनों में कुल 14 सदस्य जो है वह मनोनीत किए जाते हैं, 12 जिसमें राज्यसभा में और 2 लोकसभा में मनोनीत किए जाते हैं। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। सुंडा जल मरुमध्य जावा तथा सुमात्रा द्वीप के बीच में स्थित है। तो इसे आप याद रखिएगा कि सुंडा जल डमरू मध्य जो है वह जावा और सुमात्रा के बीच में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय आय का आकलन केंद्रीय सांख्यिकी संगठन सीएसओ के द्वारा किया जाता है। तो इनका नाम यहाँ पे याद रखिएगा, राष्ट्रीय आय का आकलन किनके द्वारा किया जाता है? केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधी इरविन समझौता 1931 में हुआ था। तो इसे भी आप याद रखिएगा कि गांधी इरविन समझौता कब हुआ? 1931 में हुआ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व बैंक का मुख्यालय वाशिंगटन डीसी में है। तो मुख्यालय भी आप याद रखिएगा, विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? वाशिंगटन डीसी में है। उसी प्रकार नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। योजना आयोग के अध्यक्ष प्रधानमंत्री होता है और इस योजना आयोग को बदल करके अब नीति आयोग कर दिया गया है, जिसे कि आप लोग जानते हैं यह 1 जनवरी 2015 को बदला गया इसे योजना आयोग को नीति आयोग में 1 जनवरी 2015 को, और अब नीति आयोग का जो अध्यक्ष होता है वह प्रधानमंत्री ही होता है। तो योजना आयोग को बदल दिया गया है। योजना आयोग का गठन की अगर बात करें तो इसका गठन 1950 में हुआ था, तो इसे भी आप याद रख सकते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अर्थशास्त्र का जनक एडम स्मिथ को कहा जाता है। तो याद रखिएगा इकोनॉमिक्स का जन्म कौन है? Adam Smith. अब आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन अगर आप लोग देखें तो यहाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का कि शिक्षा जो है समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है। तो इसे आप याद रखिएगा, अभी हम लोग पढ़े थे कि जनगणना जो है वह संघ सूची के अंतर्गत आता है, जबकि शिक्षा समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है। तो इसे आप याद रखिएगा, हम लोग तीन सूची पढ़े, संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची, जिसमें शिक्षा जो है समवर्ती सूची के अंतर्गत आता है। इंडिया हाउस लंदन में स्थित है, इसे भी आप याद रखिएगा। लाफिंग गैस का रासायनिक नाम नाइट्रस ऑक्साइड है, एन टू ओ। इसका रासायनिक सूत्र भी आप याद रख सकते हैं, एन टू है, जिसे कि लाफिंग गैस या हंसाने वाली गैस भी कहा जाता है नाइट्रस ऑक्साइड को। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में बैंकों का पहली बार राष्ट्रीयकरण जो है उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। तो इसे आप याद रखिएगा, इसमें चौदह बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था। तो कब हुआ था? उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी में भारत में पहली बार बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है? मुद्रा राक्षस के लेखक है विशाख दत्त। तो नाम इनका याद रखिएगा, मुद्रा राक्षस के लेखक कौन है? विशाख दत्त हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रूसी क्रांति कब हुई? 1917 ईस्वी में हुई थी। तो रूसी क्रांति का डेट याद रखिएगा, 1917 में हुई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा में किसी विधेयक को धन विधेयक के रूप में अध्यक्ष प्रमाणित करता है। यानी कि लोकसभा में अगर कोई विधेयक पारित किया गया है तो लोकसभा का अध्यक्ष उसे यह प्रमाणित करता है कि यह धन विधेयक है, यह अन्य विधेयक है। तो इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोनाजाइट थोरियम का अयस्क है। तो मोनाजाइट किसका अयस्क है? थोरियम का अयस्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लैंड का प्रथम प्रधानमंत्री रॉबर्ट वालपोल थे। तो इनका नाम आप याद रखिएगा दोस्तों, इंग्लैंड के प्रथम प्रधानमंत्री की बात करेगा तो कौन थे? रॉबर्ट वालपोल थे।
आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग का है कि आज़ाद हिंद फौज का गठन 1942 में हुआ था। तो आज़ाद हिंद फौज का गठन कब हुआ? 1942 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोदी वंश का अंतिम शासक इब्राहिम लोदी था। तो इसे आप याद रखिएगा, जैसे अभी हम लोगों ने पढ़ा मुगल वंश का अंतिम शासक बहादुर शाह जफर द्वितीय था, उसी प्रकार से लोदी वंश का अंतिम शासक इब्राहिम लोदी थे। तो इनका नाम भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जोग या गुरसप्पा प्रपात शरावती नदी पर स्थित है। तो जोग का गुरसप्पा कौन नदी पे है? शरावती नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान गोवा में स्थित है। राष्ट्रीय समुद्र विज्ञान संस्थान यह कहाँ स्थित है? गोवा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा कृषि प्रायोगिक फॉर्म अंबाला में स्थित है। यह अंबाला जो है हरियाणा डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है, तो इसे याद, आप याद रखिएगा। यह कृषि प्रायोगिक फार्म है जो भारत का सबसे बड़ा कृषि प्रायोगिक फार्म है, वह अंबाला में स्थित है। और अंबाला कहाँ है? वह हरियाणा राज्य में पड़ता है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष उपराष्ट्रपति होता है। तो इसे आप याद रख सकते हैं कि राज्यसभा का पदेन अध्यक्ष कौन होता है? उपराष्ट्रपति होता है। भारत में प्रतिवर्ष सेना दिवस 15 जनवरी को मनाया जाता है। तो सेना दिवस याद रखिएगा आप, 15 जनवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्तचाप धमनियों में उच्च होता है। हम लोग जानते हैं दो होते हैं, एक धमनी होता है और एक सिरा होता है, जिसमें से धमनी में ब्लड प्रेशर यानी रक्तचाप जो है वह उच्च होता है और सिरा में निम्न होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चक्रवात जो आता है, समुद्र में जो चक्रवात उठता है वह निम्न दाब के कारण आता है। तो इसे आप याद रखिएगा, चक्रवात किसके कारण आता है? तो निम्न दाब के कारण आता है। भारत में प्रथम रेल लॉर्ड डलहौजी के शासनकाल में चलाया गया था। इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा लॉर्ड डलहौजी के द्वारा ही हड़प नीति लाया गया था और इसी के द्वारा सबसे पहले भारत में रेल चलाया गया, तो इसे भी आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1556 ईस्वी में पानीपत की दूसरी लड़ाई अकबर और हेमू के बीच लड़ी गई थी। तो पानीपत का प्रथम लड़ाई की अगर बात करें तो पानीपत का प्रथम लड़ाई 1526 ईस्वी में लड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। 1556 ईस्वी में पानीपत की दूसरी लड़ाई अकबर और हेमू के बीच में लड़ी गई थी। तो पानीपत के दूसरी लड़ाई के बारे में याद रखिएगा, 1556 ईस्वी में लड़ाई गई पानीपत की दूसरी लड़ाई जो अकबर और हेमू के बीच में लड़ी गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मानसरोवर झील तिब्बत में स्थित है। मानसरोवर झील कहाँ है? तिब्बत में है।
विजयनगर तुंगभद्रा नदी के किनारे स्थित है या तुंगभद्रा नदी के तट पर स्थित है। तो विजयनगर और बहमनी साम्राज्य के बारे में आप जानते हैं, उसमें से विजयनगर जो है तुंगभद्रा नदी के तट पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बहमनी राजाओं की राजधानी गुलबर्गा थी। यह भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, तो इसे आप याद रखिएगा कि बहमनी राजाओं की राजधानी कहाँ थी? गुलबर्गा थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। तड़ित विद्युत विसर्जन के द्वारा उत्पन्न होता है। तड़ित किसके द्वारा उत्पन्न होता है? विद्युत विसर्जन के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेबीज नामक रोग विषाणु यानी कि वायरस के कारण फैलता है। तो इसे आप याद रखिएगा कि रेबीज जो रोग है उसके किसके कारण होता है? वायरस के कारण होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव का समान ब्लड प्रेशर या रक्त दाब जो होता है वह 120 बाई 80 मिलीमीटर एमएम होता है। तो इसे आप याद रखिएगा 120 बटा अस्सी एमएम होता है। शहद में मुख्यतः कार्बोहाइड्रेट होता है, इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान के अनुच्छेद एक में भारत को राज्यों का संघ कहा गया है। तो भारत को राज्यों का संघ संविधान के अनुच्छेद एक में कहा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विक्टोरिया प्रपात जम्बेजी नदी पर स्थित है। तो विक्टोरिया प्रपात जो है कौन नदी पे है? जिम्बेजी नदी पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हीरे की चमक का कारण प्रकाश का संपूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। तो हीरा जो चमकता है उसका कारण क्या होता है? प्रकाश का संपूर्ण आंतरिक परावर्तन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रजिया सुल्तान इल्तुतमिश की बेटी थी। रजिया सुल्तान किसकी तो बेटी थी? तो वह इल्तुतमिश की बेटी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक शुद्ध सोने के सिक्के कुषाण वंश के शासकों ने जारी किया था। तो भारत में सर्वाधिक यानी सबसे ज्यादा सोना का शुद्ध सोने का सिक्का जो चलाया गया वह कुषाण वंश के शासकों के द्वारा चलाया गया था। तो इसे आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूर्य की ऊर्जा का मुख्य कारण नाभिकीय संलयन है। इसे आप याद रखिएगा, सूर्य के सूर्य के ऊर्जा का मुख्य कारण क्या है? नाभिकीय संलयन है। सिख गुरु गुरु अंगद देव ने गुरु नानक की जीवनी लिखी थी। तो अंगद गुरु अंगद देव जो थे वह सिख के दूसरे गुरु थे और इन्हीं के द्वारा गुरु नानक जो कि सिख के पहले गुरु हुए उनकी जीवनी लिखी गई थी। तो इसे आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। रोम शहर जो है वह टाइबर नदी के किनारे स्थित है। कौन नदी के किनारे? टाइबर नदी के किनारे। राज्यसभा द्वारा लोकसभा को धन विधेयक चौदह दिनों में लौटा दिए जाने चाहिए। अगर राज्यसभा में अगर कोई धन विधेयक आता है तो लोकसभा को वह चौदह दिनों के अंदर ही लौटा देना पड़ता है। तो इसे आप याद रखिएगा कि राज्यसभा द्वारा लोकसभा को धन विधेयक कितने दिनों में लौटा दिए जाने चाहिए? तो चौदह दिनों में लौटा दिए जाने चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चोल राजाओं की राजधानी तंजौर थी। चोल राजाओं की राजधानी कहाँ थी? तंजौर थी। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में अंतरिक्ष आयोग एवं अंतरिक्ष विभाग की स्थापना 1972 ईस्वी में हुई थी। तो भारत में अंतरिक्ष आयोग और अंतरिक्ष विभाग की स्थापना कब हुई? 1972 में हुई। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पुरी स्थित जगन्नाथ मंदिर को गंग वंश के शासकों ने बनवाया था। तो पुरी में जो स्थित है जगन्नाथ मंदिर वह किनके द्वारा बनवाया गया? गंग वंश के शासकों के द्वारा बनवाया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। बांग्लादेश में गंगा नदी को पद्मा के नाम से जाना जाता है। इसे आप याद रखिएगा कि बांग्लादेश में गंगा को क्या कहा जाता है? पद्मा कहा जाता है। हैदराबाद तथा सिकंदराबाद को जुड़वा शहर के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। महाभारत का प्राचीन नाम जय संहिता है। ये आप लोग जानते होंगे कि महाभारत का प्राचीन नाम क्या है, तो जय संहिता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे प्राचीन वेद कौन है? तो ऋग्वेद है, इसे भी आप जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र उपराष्ट्रपति को देता है। राष्ट्रपति अपना त्याग पत्र किसे देता है? उपराष्ट्रपति को देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हजामती दर्पण यानी कि जो हम लोग बाल जब बनवाते हैं या टकला होते हैं उस समय हजा-, हजामती दर्पण के रूप में जो नाई के द्वारा उपयोग किया जाता है दर्पण, वह अवतल दर्पण होता है। तो इसे आप याद रखिएगा कि हजामती दर्पण के रूप में अवतल दर्पण का प्रयोग किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तानसेन का असली नाम रामतनु पांडे था। तो तानसेन का असली नाम क्या था? रामतनु पांडे। नेक्स्ट क्वेश्चन, खजुराहो मंदिर लगभग 1000 वर्ष पुराना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाथी गुम्फा उड़ीसा राज्य में है जिसे खारवेल ने बनवाया था। हाथी गुम्फा कहाँ स्थित है? उड़ीसा राज्य में स्थित है जिसे खारवेल के द्वारा बनवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोकक झरना कहाँ है? बेलागावी कर्नाटक में स्थित है। तो इसे आप याद रखिएगा, गोकक झरना बेलागावी में है जो कि कर्नाटक राज्य में पड़ता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, अम्लीय वर्षा का कारण क्या है? एसओ, एसओ टू और एनओ टू है। तो अम्लीय वर्षा जो है एसओ टू और एनओ टू के कारण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का, गुड अर्थ पुस्तक के लेखक पर्ल एस बक हैं। नाम याद रखिएगा इनका दोस्तों, राइटर का। गुड अर्थ पुस्तक के लेखक कौन है? Pearl S Buck. Next question की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की प्रथम युद्धक मिसाइल पृथ्वी थी। तो भारत की प्रथम युद्धक मिसाइल कौन थी? तो पृथ्वी थी, इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। सामाजिक सुधार करने वाला प्रथम मुसलमान शासक जलालुद्दीन अकबर था। तो अकबर का आप पूरा नाम भी पहले याद रखिएगा कि अकबर का पूरा नाम जलालुद्दीन अकबर था और सामाजिक सुधार करने वाला अगर प्रथम मुसलमान की बात करें तो वह जलालुद्दीन अकबर ही थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, आयात निर्यात बैंक की स्थापना उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी में हुई थी। तो आयात निर्यात बैंक की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ बिरासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ट्रांजिस्टर का आविष्कार 1948 ईस्वी में हुआ था। तो ट्रांजिस्टर का आविष्कार याद रखिएगा आप 1948 ईस्वी में किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर का राजस्व मंत्री टोडरमल था। तो अकबर का राजस्व मंत्री जो था, जिसे फाइनेंस मिनिस्टर भी कहते हैं हम लोग, वित्त मंत्री, तो वह कौन था? टोडरमल था। पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास की अगर बात करें तो 12,714 किलोमीटर और अगर अक्षांशीय व्यास की बात करें तो वह है 12,756 किलोमीटर और दोनों के बीच अंतर जो है वह 42 किलोमीटर का है। यह क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, तो इसे आप याद रखिएगा। तो पृथ्वी का ध्रुवीय व्यास की अगर बात करें तो कितना है? 12,714 किलोमीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोहे का निष्कर्षण हेमाटाइट अयस्क से किया जाता है। तो लोहे का निष्कर्षण किसके द्वारा किया जाता है? हेमाटाइट अयस्क से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देश का सबसे बड़ा बंदरगाह नहावा सेवा बंदरगाह, जिसे कि अब नाम बदलकर जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह कर दिया गया है, जो कि मुंबई में स्थित है। तो देश का सबसे बड़ा बंदरगाह कौन है? नहावा सेवा बंदरगाह, जिसका अन्य नाम जवाहरलाल नेहरू बंदरगाह भी है, जो कि मुंबई में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण कब हुआ था? उन्नीस सौ उनहत्तर में हुआ था। यह क्वेश्चन पहले भी आया था। और उसका स्मॉल डेट की अगर बात करें तो 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को भारत में प्रथम बार 14 बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। संविधान सभा का गठन कैबिनेट मिशन की सिफारिश पर हुआ था और कैबिनेट मिशन आया कब था? तो 16 मई 1946 को यहाँ आया था। तो संविधान सभा का जो गठन हुआ था वह कैबिनेट मिशन के सिफारिश पर ही हुआ था, जो कि 16 मई 1946 ईस्वी को भारत आया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम नागरिक राष्ट्रपति होता है, यह आप लोग जानते होंगे। ध्वनि को डेसिबल में मापी जाती है, तो ध्वनि को मापी जाती है किसमें? डेसिबल में। गांधी जी का जन्म गुजरात के पोरबंदर नामक स्थान में हुआ, इसे आप लोग जानते होंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। गुप्त वंश का संस्थापक कौन था? श्रीगुप्त था, तो इनका नाम याद रखिएगा आप। और बांग्लादेश की मुद्रा का नाम टका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सिनेबार पारा का अयस्क है। सिनेबार किसका अयस्क है दोस्तों? तो वह पारा का अयस्क है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, करो या मरो का नारा किनके द्वारा दिया गया? तो गांधी जी के द्वारा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली 1912 में भारत की राजधानी बनी थी। तो दिल्ली जो है भारत की राजधानी कब बनी? 1912 ईस्वी में बनी थी, तो इसे आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। मिट्टी के कटाव का मुख्य कारण जंगलों का कटना है। तो मिट्टी का जो कटाव होता है उसका मुख्य कारण क्या है? वह जंगलों का कटना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। हेलीवीड का भव्य मंदिर होयसालाओं के द्वारा स्थापित किया गया था। तो हेलीवीड का मंदिर जो है किसके द्वारा बनवाया गया? होयसालाओं के द्वारा बनवाया गया था, तो इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चाय अत्यधिक ठंडे क्षेत्रों में उगाई जाती है। तो चाय को जो उगाने का सबसे अच्छा प्रदेश जो है वह ठंडा क्षेत्र वाला प्रदेश है, तो इसे ठंडे क्षेत्रों में उगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांच में से गुजरने पर प्रकाश के बैंगनी रंग की गति धीमी हो जाती है। कांच से जब प्रकाश गुजरता है तो कौन से रंग का चाल जो है धीमा हो जाता है, तो बैगनी रंग का चाल जो है गति जो है वह धीमा हो जाता है, तो इसे आप याद रखिएगा। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। हम लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, हाँ नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग कि जापान की करेंसी को येन कहा जाता है। जापान की करेंसी को क्या कहा जाता है? येन कहा जाता है। और चीन अभ्रक का सबसे बड़ा उत्पादक देश है। तो अभ्रक जो है सबसे ज्यादा कहाँ उपजता है? चीन में होता है। तो उत्पादक देश अभ्रक का सबसे बड़ा कौन होगा? चीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेसिन की संधि अंग्रेजों ने पेशवा के साथ की थी। तो बेसिन की संधि किसके किसके बीच हुई? अंग्रेजों और पेशवाओं के बीच में हुई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फलों के अध्ययन को क्या कहा जाता है? पोमोलॉजी कहा जाता है। फलों के अध्ययन क्या कहा जाता है? पोमोलॉजी। दिल्ली चलो का नारा किसने दिया? सुभाष चंद्र बोस ने दिया था। अभी इसके पहले हम लोग पढ़ा था करो या मरो का नारा महात्मा गांधी के द्वारा दिया गया, जबकि दिल्ली चलो का नारा सुभाष चंद्र बोस के द्वारा दिया गया था। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिहू असम राज्य का प्रमुख त्योहार है। तो बिहू जो है असम राज्य का प्रमुख त्योहार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भाखड़ा नांगल बांध सतलज नदी पर स्थित है। तो भाखड़ा नांगल बांध किस नदी पे है? सतलज नदी पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अर्जुन पुरस्कार 1961 में प्रारंभ किया गया था। तो इसे आप याद रखिएगा कि अर्जुन पुरस्कार कब से दिया जा रहा है? 1961 ईस्वी से दिया जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्यानचंद स्टेडियम लखनऊ में स्थित है। ध्यानचंद स्टेडियम कहाँ है? लखनऊ में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टीपू सुल्तान मैसूर का शासक था। तो टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था दोस्तों? मैसूर का शासक था। तो इसे भी आप याद रखिएगा। नाटो का मुख्यालय कहाँ है? ब्रुसेल्स में है। अभी हम लोग पढ़े थे विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? वाशिंगटन डीसी में। उसी प्रकार नाटो का मुख्यालय कहाँ है? ब्रुसेल्स में है। तो इसे भी आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। बटरफ्लाई शब्द का संबंध तैराकी से है। तो बटरफ्लाई जो शब्द है वह तैराकी के संबंध में यूज किया जाता है। तो बटरफ्लाई शब्द का संबंध किससे है? तैराकी से है। एक अश्वशक्ति 746 बाट के बराबर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आगरा के किले के अंदर मोती मस्जिद का निर्माण शाहजहां के द्वारा करवाया गया था। तो यहां से क्वेश्चन कई बार कंफ्यूज करता है कि आगरा के किले के अंदर अगर मोती मस्जिद का निर्माण की बात करें तो वह शाहजहां के द्वारा करवाया गया था, लेकिन अगर दिल्ली का जो लाल किला है उसके अंदर अगर मोती मस्जिद का निर्माण का बात करें तो वह औरंगजेब के द्वारा करवाया गया था। तो ये दोनों क्वेश्चन कंफ्यूज करता है दोस्तों, तो इसे आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेरशाह का मकबरा सासाराम में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रांगा टीन एवं सीसा का मिश्रण है। रांगा को टांका के नाम से भी जाना जाता है, तो यह किसका मिश्रण है? टीन और सीसा का मिश्रण है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंग्लिश चैनल पार करने वाला प्रथम भारतीय मिहिर सेन था। तो इंग्लिश चैनल पार करने वाला प्रथम भारतीय कौन था? मिहिर सेन था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय पुस्तकालय कोलकाता में स्थित है। तो राष्ट्रीय पुस्तकालय कहाँ है? कोलकाता में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गौतम बुद्ध को एशिया की रोशनी कहा जाता है। लाइट ऑफ एशिया किसे कहा जाता है? गौतम बुद्ध को कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है दोस्तों? कर्नाटक में स्थित है। तो याद रखिएगा आप, बांदीपुर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? कर्नाटक में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बजट शब्द का शाब्दिक अर्थ चमड़े का थैला होता है। बजट जो शब्द है, हम लोग का जो बजट शब्द हम लोग का जो संविधान में आता है, तो उसका अर्थ क्या होता है दोस्तों? चमड़े का थैला होता है। और बजट का प्रावधान हमारे संविधान के अनुच्छेद 112 में है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। और इसका शाब्दिक अर्थ बजट का होता है चमड़े का थैला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सरदार सरोवर परियोजना गुजरात राज्य में स्थित है। तो सरदार सरोवर परियोजना कहाँ है? गुजरात राज्य में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार मदर टेरेसा को दिया गया था। तो राजीव गांधी राष्ट्रीय सद्भावना पुरस्कार पहली बार सबसे किसे दिया गया? मदर टेरेसा को दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रबर एक प्राकृतिक बहुलक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गैट का पूर्ण रूप general agreement trade and tariff होता है। तो गैट का पूर्ण रूप क्या होता है? General agreement trade and tariff. Next question, संयुक्त राष्ट्र संघ का मुख्यालय न्यूयॉर्क में है। संयुक्त राष्ट्र संघ जानते हैं आप लोग, UNO, UNO United Nation Organisation का मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चकमा शरणार्थियों का संबंध बांग्लादेश से है। चकमा शरणार्थियों का संबंध कहाँ से है? बांग्लादेश से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सार्क का मुख्यालय काठमांडू में स्थित है। तो सार्क का मुख्यालय कहाँ है? काठमांडू में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कच्चे फलों को कृत्रिम ढंग से पकाने के लिए एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है। तो कच्चे फलों को कृत्रिम ढंग से पकाने के लिए कौन से गैस का प्रयोग किया जाता है? एसिटिलीन गैस का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विद्युत चुंबक बनाने के लिए मृदु लोहा का प्रयोग किया जाता है। तो विद्युत चुंबक बनाने के लिए किस प्रकार का लोहा का प्रयोग किया जाता है? मृदु लोहा का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टी शब्द का संबंध गोल्फ खेल से है। कौन से खेल से है? गोल्फ खेल से संबंधित है टी शब्द का संबंध। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बॉय स्कॉट आंदोलन के संस्थापक बेडन पावेल थे। बॉय स्कॉट आंदोलन के संस्थापक कौन थे? Baden Powell. Next question, a secular agenda, a secular agenda पुस्तक के लेखक अरुण शौरी हैं। ए सेकुलर एजेंडा के पुस्तक के लेखक कौन है दोस्तों? अरुण शौरी। तो नाम इनका याद रखिएगा आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन है कि संपूर्ण संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। तो हमारा संविधान कब से लागू हुआ? 26 जनवरी 1950 को। लेकिन क्वेश्चन पूछा जाता कि हमारा संविधान अंगीकृत कब किया गया था, तो वह 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। याद रखिएगा आप लोग, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान अंगीकृत किया गया, जबकि हमारा संविधान जो है संपूर्ण रूप से 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इस्पात संयंत्र की बात्या भट्टी में उत्पादित होने वाला लोहा ढलवा लोहा कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, माइक्रोफोन का आविष्कार किसने किया? तो ग्राहम बेल ने किया था। तो याद रखिएगा आप लोग, माइक्रोफोन का आविष्कार किसके द्वारा किया गया? ग्राहम बेल के द्वारा किया गया। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांची का स्तूप मध्य प्रदेश में है, जिसे किनके द्वारा बनवाया गया? अशोक के द्वारा बनवाया गया था। तो पहले याद रखिएगा आप लोग कि सांची का स्तूप है कहाँ, तो वह मध्य प्रदेश में है। और सांची का स्तूप किनके द्वारा बनवाया गया? तो राजा अशोक के द्वारा बनवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुलाम वंश का संस्थापक कौन थे? कुतुबुद्दीन ऐबक थे। तो गुलाम वंश की स्थापना किनके द्वारा किया गया? कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पूर्वी घाट तथा पश्चिमी घाट का मिलन स्थल नीलगिरी की पहाड़ियां हैं। तो पूर्वी घाट और पश्चिमी घाट जहां मिलती है वो कौन सा स्थान है? नीलगिरी की पहाड़ियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, लावनी तथा तमाशा यह दो नृत्य है, दोनों अलग अलग प्रकार का नृत्य है, और ये दोनों लोक नृत्य जो है कहाँ का प्रसिद्ध लोक नृत्य है? वह महाराष्ट्र का प्रसिद्ध लोक नृत्य है। तो नाम क्या है दोस्तों, याद रखिएगा, लावनी और तमाशा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध संगीतज्ञ तानसेन अकबर के दरबारी थे। तो प्रसिद्ध जो संगीतज्ञ थे तानसेन, वह किनके दरबार में रहते थे? वह अकबर के दरबार में रहते थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिसेफ का मुख्यालय न्यूयॉर्क में स्थित है। तो यूनिसेफ का मुख्यालय कहाँ है? न्यूयॉर्क में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैट का जगह डब्ल्यूटीओ ने 1 जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे को लिया था। जिस प्रकार से हम लोगों ने अभी पढ़ा था योजना आयोग के जगह पे नीति आयोग आ गया 1 जनवरी 2015 से, उसी प्रकार गैट जिसका कि पूर्ण रूप हम लोग पढ़े थे अभी, great and trade and tariff, General agreement trade and tariff, sorry दोस्तों, general agreement trade and tariff, अभी इनका फुल फॉर्म पढ़े थे गेट का, इसकी जगह जो है डब्ल्यूटीओ ने लिया और कब से लिया? एक जनवरी उन्नीस सौ पंचानवे से। तो इसे आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध चीनी यात्री फाहियान ने भारत की यात्रा चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में की थी। तो प्रसिद्ध चीनी यात्री फाहियान भारत किसके शासनकाल में आया? चंद्रगुप्त द्वितीय के शासनकाल में आया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मनसबदारी प्रथा अकबर ने चलाई थी। तो मनसबदारी प्रथा किसके द्वारा चलाया गया था? अकबर के द्वारा चलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एलोरा और एलिफेंटा में शैलकृत चैत्य, चैत्य या चट्टान होगा दोस्तों, राष्ट्रकूट काल की है। तो एलेला, एलोरा और एलिफेंटा में शैलकृत चट्टानें जो हैं वह राष्ट्रकूट काल की है, इसे याद रखिएगा। गुरु तेग बहादुर का वध औरंगजेब ने करवाया था। तो आप जानते हैं गुरु तेग बहादुर जो थे सिख के नौवें गुरु थे और इनकी हत्या जो है औरंगजेब के द्वारा करवाया गया था। वहीं जब, जबकि सिख के पांचवें गुरु गुरु अर्जुन देव की हत्या जो है जहांगीर के द्वारा करवाई गई थी। तो दोनों क्वेश्चन याद रखिएगा आप लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन में लाल क्रांति उन्नीस सौ उनचास में हुई थी। तो चीन में लाल क्रांति कब हुई? उन्नीस सौ उनचास में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने करो या मरो का नारा 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन में दिया था। तो भारत छोड़ो आंदोलन कब आया दोस्तों? 1942 में। और यही भारत छोड़ो आंदोलन में महात्मा गांधी के द्वारा करो या मरो का नारा दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, चोल वंश नौसैनिक शक्ति के लिए प्रसिद्ध था। तो चोल वंश किस लिए प्रसिद्ध था? नौसैनिक यानी नौसेना रखता था, इसके लिए चोल वंश को जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व का सबसे छोटा देश कौन है? वेटिकन सिटी है। तो इसे याद रखिएगा आप लोग कि विश्व का सबसे छोटा देश कौन है? वेटिकन सिटी। वहीं अगर विश्व की सबसे बड़ा देश की बात करें तो कौन है? रूस है। तो इसे भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लखनऊ से पहले अवध की राजधानी फैजाबाद थी। तो लखनऊ से पहले अवध की राजधानी कहाँ थी? फैजाबाद थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नागार्जुन श्रीशैलम अभ्यारण्य, नाम याद रखिएगा दोस्तों, नागार्जुन श्रीशैलम अभ्यारण्य भारत का सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य है। भारत का यह सबसे बड़ा बाघ अभ्यारण्य है और जो कि किस राज्य में है? तो आंध्र प्रदेश में स्थित है। तो नाम भी याद रखिएगा राज्य का आप लोग, आंध्र प्रदेश राज्य में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इराक की मुद्रा का नाम दिनार है। तो इराक की मुद्रा का नाम क्या है? दिनार है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि तरंगे निर्वात से होकर नहीं गुजर सकती है। तो आप लोग जानते हैं कि ध्वनि को चलने के लिए किसी न किसी माध्यम की जरूरत होती है, इसीलिए से निर्वात यानी भयकम, जहां कोई हवा हुआ ना हो वहां से ध्वनि तरंगे नहीं गुजर सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रामीण विकास संस्थान आरडीआई हैदराबाद में स्थित है। तो ग्रामीण विकास संस्थान कहाँ है? हैदराबाद में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतरिक्ष यात्री को अंतरिक्ष काला दिखाई देता है। अंतरिक्ष यात्री को अंतरिक्ष ऐसा दिखाई देता है, काला। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की जलवायु उष्णकटिबंधीय मानसूनी है। तो भारत की जलवायु कैसी है? उष्णकटिबंधीय मानसूनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बल्ब का तंगु तंतु जो है टंगस्टन का बना होता है। बल्ब का जो फिलामेंट है वह किसका बना होता है? टंगस्टन का बना होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खून की कमी निम्न हीमोग्लोबिन को दर्शाती है। अगर आपके शरीर में खून खून की कमी है, इसका मतलब कि आपके शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी है। तो वही कह रहा है कि खून की कमी जो है निम्न हीमोग्लोबिन को दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रक्त दाब ब्लड प्रेशर को मापने के लिए स्फिग्मोमैनोमीटर का प्रयोग किया जाता है। तो ब्लड को मापने के लिए जिस यंत्र का प्रयोग किया जाता है उसका नाम क्या है? स्फिग्मोमैनोमीटर। तो नाम इनका आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपास के लिए आदर्श मिट्टी काली मिट्टी है। तो कपास काली मिट्टी में उपजाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीडी सावरकर ने अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को स्वतंत्रता का प्रथम भारतीय संग्राम कहा। तो यह कई बार क्वेश्चन आया दोस्तों कि अठारह सौ सत्तावन के क्रांति को स्वतंत्रता का प्रथम भारतीय संग्राम किनके द्वारा कहा गया था? तो बीडी सावरकर के द्वारा कहा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में सरकार का संसदीय स्वरूप ब्रिटेन से लिया गया है। तो संसद का जो स्वरूप है वह किसके द्वारा लिया गया है? तो वह ब्रिटेन से लिया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेस्ट क्रिकेट में प्रयोग होने वाली गेंद का वजन 5.50 औंस होता है। तो याद रखिएगा, टेस्ट क्रिकेट में जो गेंद प्रयोग होता है उसका वजन कितना होता है? 5.50 औंस होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चीन में लाल क्रांति माओ त्से तुंग के नेतृत्व में हुआ था। तो चीन में जो लाल क्रांति हुआ था किसके नेतृत्व में हुआ था? माओ त्से तुंग के नेतृत्व में। विश्व में सबसे कम वर्षा वाला जगह अफ्रीका का सहारा क्षेत्र है और सहारा मरुस्थल जो है वह विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल भी है और विश्व में सबसे कम वर्षा जो है वह अफ्रीका का सहारा के क्षेत्रों में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व में मीठे पानी की सबसे बड़ी झील सुपीरियर झील है और अगर विश्व में सबसे खारे पानी की सबसे बड़ी झील की बात करें तो वह है कैस्पियन सागर। तो मीठे पानी की सबसे बड़ी झील सुपीरियर झील और खारे पानी की सबसे बड़ी झील कैस्पियन सागर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिकंदर की मृत्यु बेबीलोन में हुई थी। तो सिकंदर की मृत्यु के बारे में याद रखिएगा आप, सिकंदर की मृत्यु जो कहाँ हुई? बेबीलोन में हुई थी। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का कि विटामिन ए आंखों के लिए अच्छा होता है। तो आंखों के लिए अच्छा कौन होता है? विटामिन ए होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गीत सेठी का संबंध बिलियर्ड्स से है। तो गीत सेठी का संबंध किससे है? बिलियर्ड्स से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विटामिन बी बारह को कोबाल्ट पाया जाता है। तो विटामिन बी बारह में क्या पाया जाता है? कोबाल्ट पाया जाता है।
डायनामाइट में मुख्य रूप से नाइट्रोग्लिसरीन पाया जाता है। विटामिन बी बारह में कोबाल्ट, जबकि डायनामाइट में क्या पाया जाता है? नाइट्रोग्लिसरीन पाई जाता है। तो इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा के एक तिहाई जगहों को भरने के लिए प्रत्येक दो वर्षों बाद चुनाव होता है। तो राज्यसभा को हम लोग अस्थायी सदन भी कहा जाता है, क्योंकि राज्यसभा कभी भंग नहीं होता है, इसीलिए इसका प्रत्येक एक तिहाई जगहों को भरने के लिए प्रत्येक दो वर्षों के बाद चुनाव होता है राज्यसभा का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? एक दिसंबर को मनाया जाता है। तो एड्स दिवस, एड्स दिवस एक दिसंबर को मनाया जाता है। पीट संप्रास का संबंध टेनिस खेल से है। तो पीट संप्रास जो शब्द है उसका संबंध कौन से खेल से है? टेनिस से है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आवेश की मात्रा का मात्रक एम्पियर सेकेंड होता है। क्वेश्चन को ध्यान दीजिएगा दोस्तों, बोल रहा है कि आवेश की मात्रा का मात्रक पूछ रहा है, तो आवेश की मात्रा का मात्रक जो होता है वह एम्पियर सेकेंड होता है। भारतीय सेना का नया आधार गीत मेरा भारत महान है। तो भारतीय सेना का नया आधार गीत कौन सा है? मेरा भारत महान। Next question, the making of the Mahatma film के निर्देशक श्याम बेनेगल हैं। The making of the Mahatma, the making of the Mahatma जो फिल्म था उसके डायरेक्टर निर्देशक कौन थे? श्याम बेनेगल हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फलीदार पौधों की जड़ें में राइजोबियम बैक्टीरिया पाई जाती है। तो फलीदार पौधों के जड़ें में कौन सी बैक्टीरिया पाई जाती है? राइजोबियम। आयरन की कमी से शरीर में एनीमिया नामक रोग होता है। तो आयरन की कमी से यानी कि लोहा की कमी से शरीर में कौन सा रोग होता है? एनीमिया रोग होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक कौन बुलाता है? लोकसभा स्पीकर बुलाएगा, लोकसभा अध्यक्ष बुलाएगा। तो अगर राज्यसभा और लोकसभा दोनों की संयुक्त बैठक बुलानी हो तो वह जो बैठक है वह लोकसभा अध्यक्ष के द्वारा वहां उसमें अध्यक्षता की जाती है, लेकिन दोनों की संयुक्त बैठक अगर बुलाने की बात की जाए तो बैठक बुलाता है राष्ट्रपति। दोनों का संयुक्त बैठक राष्ट्रपति बुलाता है और उसकी अध्यक्षता करता है लोकसभा अध्यक्ष। तो इसे आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोग का कि ओपन स्काई पॉलिसी का अर्थ विमान सेवाओं को अनुमति देना है, तो इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चमगा चमगादड़ जो है वह एक स्तनधारी है, तो चमगादड़ किसके श्रेणी में आता है? स्तनधारी के श्रेणी में आता है। सातवाहन का संबंध आंध्र प्रदेश व महाराष्ट्र के क्षेत्रों से है। तो सातवाहन का संबंध कहाँ से है? आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र के क्षेत्रों से है। शुंग वंश की स्थापना पुष्यमित्र शुंग के द्वारा की गई थी। कलहन कृत राजतरंगिणी कश्मीर का इतिहास है। तो राजतरंगिणी के लेखक कौन है? कलहन। और कलहन में जो है इसमें कश्मीर का इतिहास लिखा हुआ है राजतरंगिणी नामक बुक में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाघ गुफा मध्य प्रदेश के धार जिले के नायगांव में स्थित है, जो भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है। बाघ गुफा कहाँ प्रसिद्ध है? मध्य प्रदेश में है, जो कि मध्य प्रदेश के धार जिले के नायगांव में स्थित है, जो कि भित्ति चित्रों के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाबलीपुरम के रॉक कट मंदिर को राजा नरसिंह वर्मन प्रथम ने बनवाया था। तो महाबलीपुरम के रॉक कट मंदिर को किसने बनवाया? नरसिंह वर्मन प्रथम ने। कवि हरिसेन समुद्रगुप्त राजा के दरबार में रहते थे। तो कवि हरिसेन किनके दरबार में रहते थे? समुद्रगुप्त के दरबार में। होयसल शैली का प्रसिद्ध मंदिर हेली बीड में है और हेली बीड का जो मंदिर है यह, यह किनके द्वारा बनाया गया था? होयसलाओं के द्वारा बनवाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवरत्नों का संबंध अकबर से है। अकबर के दरबार में ही नवरत्न रहते थे। तो आप याद रखिएगा कि नवरत्नों का संबंध किससे है? अकबर से है, जिसमें कि बीरबल भी एक प्रसिद्ध नवरत्न थे, तो आप लोग जानते होंगे उनके बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचतंत्र के लेखक विष्णु शर्मा हैं। तो पंचतंत्र किनके द्वारा लिखा गया है? विष्णु शर्मा के द्वारा। ओजोन पारे तथा चांदी को प्रभावित करता है। ओजोन जो गैस है वह किसको किसको प्रभावित करता है? पारे और चांदी को प्रभावित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ध्वनि की इकाई डेसिबल है। ध्वनि की इकाई क्या होती है? डेसिबल होती है। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में ऑक्सीजन नहीं होती है। तो आप याद रखिएगा कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल में जो है ऑक्सीजन नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मूंगफली में विटामिन बी वन, मूंगफली में कौन सा विटामिन पाया जाता है? विटामिन बी वन जो है सबसे अधिक मात्रा में पाया जाता है। काला पैगोडा, जो ब्लैक पैगोडा मंदिर है, जिसको काला पैगोडा के नाम से जानते हैं, वह मंदिर कहाँ स्थित है? कोणार्क में स्थित है। तिराना अल्बानिया देश की राजधानी है। तो तिराना किस देश की राजधानी है? अल्बानिया की। भारत के मुख्य लड़ाकू टैंक का नाम अर्जुन है। तो अर्जुन किसका नाम है? भारत के मुख्य लड़ाकू टैंक है। तो आप याद रखिएगा अर्जुन जो है वह भारत के मुख्य लड़ाकू टैंक का नाम है। गुगली शब्द का संबंध आप लोग जानते होंगे कि हमारा जो भारतीय क्रिकेटर है आर अश्विन, वह बहुत ही अच्छा गुगली फेंकता है। तो गुगली का संबंध जो है वह क्रिकेट खेल से है, तो इसे आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रांड स्लैम लॉन टेनिस से संबंधित है। ग्रांड स्लैम शब्द जो है वह लॉन टेनिस से संबंधित है। चौहान वंश का अंतिम शासक पृथ्वीराज तृतीय था। तो चौहान वंश का अंतिम शासक कौन था? पृथ्वीराज तृतीय। कुषाणों ने उत्तर पश्चिम भारत को जीतकर वहां 100 वर्षों तक राज किया था। तो कुषाण के द्वारा भारत के उत्तर पश्चिम क्षेत्रों को जीता गया था और वहां 100 वर्षों तक राज किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंसुलिन की खोज बैटिंग एवं बेस्ट के द्वारा की गई थी। तो इंसुलिन की खोज किसने की? बैटिंग एवं बेस्ट ने। विश्व पर्यटन दिवस याद रखिएगा दोस्तों, विश्व पर्यटन दिवस जो है वह 27 सितंबर को मनाया जाता है। तो विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? 27 सितंबर को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कि सर्दिय ओलंपिक खेल 1924 में आरंभ हुए थे। सर्दिय ओलंपिक खेल कब से आरंभ हुआ? 1924 से। और डबल फॉल्ट शब्द का संबंध टेनिस से है। डबल फॉल्ट जो शब्द है उसका संबंध किससे है? टेनिस से है। अंतर्राष्ट्रीय एटॉमिक एनर्जी एजेंसी, अंतर्राष्ट्रीय एटॉमिक एनर्जी एजेंसी का मुख्यालय कहाँ है? वियना में है। तो मुख्यालय याद रखिएगा, अंतर्राष्ट्रीय एटॉमिक एनर्जी का मुख्यालय कहाँ है? वियना में। पौधे द्वारा नाइट्रोजन का प्रयोग नाइट्रेट के रूप में किया जाता है। पौधे वायुमंडल से नाइट्रोजन लेते हैं और अपने जड़ों के द्वारा उसे नाइट्रेट में बदलकर उसे भोजन के रूप में ग्रहण करते हैं। तो पौधे के द्वारा नाइट्रोजन का प्रयोग नाइट्रेट के रूप में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय रोगों का मुख्य कारण क्या है? कोलेस्ट्रॉल तत्व का बढ़ जाना। हमारे शरीर में जब कोलेस्ट्रॉल बढ़ जाती है तो हमें हृदय रोग हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अम्ल आग्नेय शैलों में सिलिका का प्रतिशत अधिक होता है। अम्ल आग्नेय शैल ऐसा शैल है जिसमें सिलिका का प्रतिशत जो है वह सबसे अधिक होता है। संसार में सबसे बड़ी खाड़ी जो है मैक्सिको की खाड़ी है। तो संसार में सबसे बड़ी खाड़ी की अगर बात करें, पूरा विश्व में सबसे बड़ा खाड़ी कौन है? तो वह है मैक्सिको की खाड़ी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कांगो नदी की घाटी छियालीस सौ सड़सठ किलोमीटर लंबी है। तो कांगो नदी घाटी की लंबाई कितनी है? छियालीस सौ सड़सठ किलोमीटर। पृथ्वी की सबसे भीतरी परत क्रोड कहलाती है। तो पृथ्वी की सबसे भीतरी परत जो है उसे क्या कहा जाता है? क्रोड कहा जाता है। तो इसे आप याद रखिएगा कि पृथ्वी के सबसे भीतरी परत को हम लोग क्या कहते हैं? क्रोड कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत सन 1945 ईस्वी में संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य बना, यानी कि यूएनओ का सदस्य। अगर भारत के बारे में बोला जाए कि भारत यूएनओ का सदस्य कब बना, तो 1945 में भारत यूएनओ का सदस्य बना और यूएनओ की स्थापना जो है वह 1945 में हुई है। तो 1945 में जब से यूएनओ की स्थापना हुई है तभी से जो है भारत यूएनओ का सदस्य है। तो यह आप याद रखिएगा कि यूएनओ की स्थापना भी 1945 में हुई और तभी से भारत उसका सदस्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पंचायती राज लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के सिद्धांत पर आधारित है। तो पंचायती राज जो है किसके आधार आधारित पर है, किस पर आधारित है? विकेंद्री लोकतांत्रिक विकेंद्रीकरण के सिद्धांत पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वितीय सिख युद्ध लॉर्ड डलहौजी के समय लड़ा गया था। तो द्वितीय सिख युद्ध किसके शासनकाल में? लॉर्ड डलहौजी के समय लड़ा गया। Next question, East India Company की स्थापना 1600 ईस्वी में हुई थी। आप जानते हैं कि 1600 ईस्वी में ईस्ट इंडिया कंपनी की स्थापना होती है और वह फिर भारत भेजा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रत्येक नागरिक भ्रष्ट है, यह कथन लॉर्ड कॉर्नवालिस की है। तो लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा ही बोला गया था कि भारत का प्रत्येक नागरिक भ्रष्ट है। यह एक अंग्रेजी गवर्नर जनरल थे लॉर्ड कॉर्नवालिस, इन्हीं के द्वारा बोला गया कि भारत का प्रत्येक नागरिक क्या है, भ्रष्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राचीन भारत में नौसेना का सर्वप्रथम प्रयोग चोलों के द्वारा किया गया था। चोल जो है नौसैनिक के लिए प्रसिद्ध था, यह पहले भी क्वेश्चन आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटीन का एक पॉलीपेप्टाइड है। प्रोटीन क्या है, एक पॉलीपेप्टाइड से है, तो इसे आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ देख लेते हैं हम लोग, मिस्र देश की राष्ट्रीय ध्वज सबसे पुराना है। तो सबसे पुराना अगर ध्वज बोला जाए कि राष्ट्रीय ध्वज सबसे पुराना किस देश का है, तो वह मिस्र का है। गैल्वेनाइज करने के लिए लोहे पर जस्ता धातु की परत चढ़ाई जाती है और जस्ता धातु की जो परत चढ़ाई जाती है लोहे पर उसे ही गैल्वेनाइजेशन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, डागो गार्सिया हिंद महासागर का द्वीप है। तो डीगो गार्सिया जो है वह हिंद महासागर का क्या है, एक द्वीप है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सार्क सम्मेलन क्षेत्रीय सहयोग के उद्देश्य से आरंभ किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। यूएनएचसीआर संस्था शरणार्थियों से संबंधित है। तो आप याद रखिएगा यूएनएचसीआर जो संस्था है यह शरणार्थियों जो बाहर अलग देशों से आते हैं उन शरणार्थियों से संबंधित यह संस्था है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कावेरी जल विवाद तमिलनाडु और कर्नाटक इन दोनों राज्यों के बीच में है। तो यह भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कावेरी जल विवाद किन दो राज्यों के बीच में है, तो तमिलनाडु और कर्नाटक के बीच में है। अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट ऑफ जस्टिस का प्रथम भारतीय न्यायाधीश नागेंद्र सिंह थे। जो अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट ऑफ जस्टिस होता है जिसे कि यूएनओ बोला जाता है, यूनाइटेड नेशन ऑर्गेनाइजेशन, अंतर्राष्ट्रीय कोर्ट ऑफ जस्टिस जो अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय है जो कि यूएनओ का ही एक भाग है, तो उसके सबसे पहले भारतीय न्यायाधीश अगर कोई बने थे तो वह बने थे नागेंद्र सिंह। तो इनका नाम आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुतुब मीनार को इल्तुतमिश ने पूरा करवाया था। तो कुतुब मीनार के बारे में आप लोग जानते हैं कि कुतुब मीनार की नींव जो है वह कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा रखा गया, जबकि कुतुब मीनार को पूरा बनवाया गया था इल्तुतमिश के द्वारा। तो क्वेश्चन घुमा करके पूछे जाते हैं एग्जाम में, तो इसे आप याद रखिएगा कि कुतुब मीनार को पूरा किसने बनवाया था, इल्तुतमिश ने बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, इक्तादारी व्यवस्था की शुरुआत इल्तुतमिश के द्वारा ही किया गया था। तो इक्तादारी प्रथा की, इक्तादारी व्यवस्था की शुरुआत किसने की, इल्तुतमिश ने की। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंत्योदय का विचार जयप्रकाश नारायण ने दिया था। तो अंत्योदय का विचार किसने दिया, जयप्रकाश नारायण ने। भारतीय प्रशासनिक सेवा, भारतीय प्रशासनिक सेवा जिसे कि आप यूपीएससी भी कह सकते हैं, उसकी शुरुआत जो है लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा किया गया था। और लॉर्ड कॉर्नवालिस ने, अभी हम लोगों ने पढ़ा कि लॉर्ड कॉर्नवालिस ने ही कहा था कि भारत का प्रत्येक नागरिक भ्रष्ट है, और इसी लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा भारतीय प्रशासनिक सेवा की शुरुआत की गई थी। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
नेपोलियन बोनापार्ट फ्रांस का निवासी था। नेपोलियन बोनापार्ट कहाँ का निवासी था? फ्रांस का। अंत्योदय कार्यक्रम का मुख्य उद्देश्य अत्यधिक गरीबों का विकास था और अंत्योदय कार्यक्रम को दिया था किसने? जयप्रकाश नारायण ने, और इसका उद्देश्य था कि अत्यधिक गरीबों का विकास हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, हेमावती कावेरी की सहायक नदी है। हेमावती किसकी सहायक नदी है? कावेरी की। होगेनकाल झरना कावेरी नदी पर स्थित है। होगेनकाल झरना किस नदी पे है? कावेरी नदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पश्चिमी घाट सह्याद्री के नाम से जानी जाती है। तो पश्चिमी घाट को किस नाम से जाना जाता है? सह्याद्री के नाम से जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वास्को डी गामा चौदह सौ अंठानवे को कालीकट बंदरगाह को पहुंचा था। इसका स्मॉल डेट अगर पूछ ले तो 17 मई चौदह सौ अंठानवे को सबसे पहले वास्को डी गामा भारत के कालीकट बंदरगाह पे पहुंचा था। उस समय वहां के राजा जमोरिन था, जिनके द्वारा वास्को डी गामा का भव्य स्वागत किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, बांग्लादेश ने स्वतंत्रता 16 दिसंबर 1971 को हासिल किया था। तो बांग्लादेश भारत से अलग कब हुआ? 16 दिसंबर 1971 को, और उसी दिन उन्होंने अपना स्वतंत्रता प्राप्त किया। नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी का दक्षिणी ध्रुव अंटार्कटिका भूखंड में स्थित है। तो पृथ्वी का सबसे दक्षिणी ध्रुव कहाँ है? अंटार्कटिका भूखंड में। सबसे छोटा दिन 22 दिसंबर को होता है, जो कि उत्तरी गोलार्ध में होता है, और अगर दक्षिणी गोलार्ध में कहा जाए कि सबसे छोटा दिन कब होता है तो 21 जून को होता है। तो ये दोनों क्वेश्चन आप याद रखिएगा। 22 दिसंबर को सबसे छोटा दिन होता है लेकिन उत्तरी गोलार्ध में, और 21 जून को जो सबसे छोटा दिन होता है वह दक्षिणी गोलार्ध में होता है। तो ये दोनों को आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि महानदी बंगाल की खाड़ी में गिरती है। महानदी कहाँ गिरती है? बंगाल की खाड़ी में गिरती है। होम्योपैथी का जन्म जर्मनी में हुआ था। होम्योपैथी जो दवाई हम लोगों का होता है उसका जन्म कहाँ हुआ? जर्मनी में हुआ। बटरफ्लाई शब्द का संबंध तैराकी से है, यह क्वेश्चन पहले भी आ चुका है। लिबर्टी की प्रतिमा न्यूयॉर्क में, न्यूयॉर्क नगर के निकट में है। जो स्टैचू ऑफ लिबर्टी जो आप देखते हैं एक हाथ में जो टॉर्च लिए हुए रहते हैं, उनका प्रतिमा कहाँ है? न्यूयॉर्क में स्थित है। राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी को मनाया जाता है और यह जो है स्वामी विवेकानंद के जन्म दिवस पर मनाया जाता है। तो इसे आप याद रखिएगा कि राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? 12 जनवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्रिकेट खेल में पंपिंग क्रीज की लंबाई 4 फुट होती है। तो क्रिकेट खेल में पंपिंग क्रीज की लंबाई कितनी होती है? 4 फुट होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेबीज के इलाज की खोज लुई पाश्चर ने की। रेबीज जो कि कुत्ता के काटने से बीमारी होता है, उसकी टीका की खोज किसने की थी? लुई पाश्चर ने की थी। जल की कठोरता जो है मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट की उपस्थिति के कारण होती है। तो जल जो कठोर होता है वह किसके कारण होता है? मैग्नीशियम बाइकार्बोनेट उस जल में रहता है, इसीलिए जल जो है कठोर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गन धातु या बेल मेटल तांबा, जस्ता और टीन का मिश्र धातु है। तो गन धातु किसका किसका मिश्रण है?
तांबा, जस्ता और टीन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, परावर्तन के कारण सूखा बालू चमकीला तथा गीला बालू धूतहीन दिखाई देता है। तो जो मटमैला टाइप का दिखाई देता है जो गीला बालू, और सूखा बालू जो चमकीला दिखाई देता है वह प्रकाश के परावर्तन के कारण ही दिखाई देता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी की अपेक्षा चंद्रमा का द्रव्यमान एक बटा इक्यासी है। तो द्रव्यमान का बात कर रहा है इसलिए एक बटा इक्यासी है। मौलिक कर्तव्य का प्रावधान रूस से लिया गया है, तो इसे आप याद रखिएगा। मौलिक कर्तव्य कहाँ से लिया गया है? रूस से लिया गया है। जबकि मौलिक अधिकार का बात करेगा तो वह अमेरिका के संविधान से लिया गया है। तो इसे भी आप याद रख सकते हैं कि मौलिक अधिकार अमेरिका से और मौलिक कर्तव्य कहाँ से लिया गया है? रूस से लिया गया है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की बात की तरफ बढ़ते हैं और नेक्स्ट क्वेश्चन का बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि एक आवेशित खोखले गोले के अंदर किसी भी जगह विद्युत क्षेत्र का मान शून्य होगा। तो एक अगर आवेशित गोला है, खोखला गोला है, तो उसके अंदर अगर किसी भी जगह देखा जाए तो विद्युत क्षेत्र का मान क्या होगा? तो शून्य होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय अभियान के समय महमूद गजनवी के साथ आने वाला प्रसिद्ध विद्वान अलबरूनी था। तो महमूद गजनवी के साथ आए थे अलबरूनी, तो इसका नाम याद रखिएगा। नमक हाइलाइड खनिज से उत्पन्न होते हैं। तो नमक जो उत्पन्न होता है तो वह कौन खनिज से उत्पन्न होता है? हाइलाइड खनिज से उत्पन्न होता है। राज्य विधानसभा की शक्ति इसकी जनता पर निर्भर करती है। तो राज्य में जो विधानसभा होती है तो उसी जनता के द्वारा ही चुना जाता है यहाँ पे, और इसीलिए टोटल शक्ति जो है जनता में निहित होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि व्हाइट हाउस वाशिंगटन में यूएसए के राष्ट्रपति का कार्यालय कार्यालय है। तो यूएसए यानी कि अमेरिका में जहां राष्ट्रपति बैठते हैं उस हाउस को व्हाइट हाउस के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शब्द फ्यूहरर हिटलर के लिए प्रयुक्त हुआ था। तो शब्द फ्यूहरर जो है किनके लिए प्रयुक्त हुआ? हिटलर के लिए। विधान परिषद किसी धन विधेयक के क्रियान्वयन को अधिकतम चौदह दिनों तक रोक सकता है और उसके बाद उसको लौटाना पड़ता है। तो यह आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कानपुर में हुए अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को नेता नाना साहब के द्वारा वहां का नेतृत्व किया गया था। तो इसे आप याद रखिएगा कि कानपुर से अठारह सौ सत्तावन क्रांति का विद्रोह का नेतृत्व कौन किए थे? नाना साहब। द्विसदनीय विधायिका वाले राज्य में विधान परिषद को उच्च सदन कहा जाता है। विधान परिषद को उच्च सदन जबकि विधानसभा को निम्न सदन कहा जाता है। जिस प्रकार से केंद्र में राज्यसभा को उच्च सदन और लोकसभा को निम्न सदन, उसी प्रकार से अगर राज्य में बात करें तो विधान परिषद को उच्च सदन और विधानसभा को निम्न सदन कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का राष्ट्रीय पशु बाघ है। महाभाष्य का संबंध व्याकरण से है। महाभाष्य का संबंध किससे है? व्याकरण से है। विश्व जनसंख्या दिवस 11 जुलाई को मनाया जाता है। तो विश्व जनसंख्या दिवस कब मनाया जाता है? 11 जुलाई को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वप्रथम विश्व कप क्रिकेट का पहला मैच 7 जून 1975 को लॉर्ड्स लंदन के मैदान में भारत व इंग्लैंड के बीच में खेला गया था। तो सबसे पहले वर्ल्ड कप का जो पहला मैच है वह 7 जून 1975 को लंदन के लॉर्ड्स के मैदान में खेला गया, जो कि भारत और इंग्लैंड के बीच में खेला गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कचारी जनजाति का संबंध असम से है। तो कचारी जनजाति का संबंध किससे है? असम से है, तो इसे भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध मीनाक्षी मंदिर मदुरई में स्थित है। तो मीनाक्षी मंदिर कहाँ है? मदुरई में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की सबसे लंबी नदी गंगा है। भारत द्वारा प्रक्षेपित प्रथम उपग्रह आर्यभट्ट है। तो भारत द्वारा सबसे पहले कौन सा उपग्रह जो है प्रक्षेपित किया गया? तो आर्यभट्ट किया गया है। Next question, the ground beneath her feet के लेखक कौन है? सलमान रश्दी हैं। तो the ground beneath her feet के लेखक कौन है? सलमान रश्दी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मौलिक अधिकारों का उल्लेख संविधान के भाग तीन में है। तो मौलिक अधिकारों का उल्लेख जो है वह संविधान के भाग तीन में है। और अभी हम लोग ऊपर पढ़े थे मौलिक अधिकार जो है कहाँ से लिया गया था? अमेरिका से लिया गया था, जबकि मौलिक कर्तव्य रूस से लिया गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रेलवे भर्ती नियंत्रण बोर्ड की स्थापना कब की गई? 27 अप्रैल उन्नीस को की गई थी। तो रेलवे भर्ती नियंत्रण बोर्ड की स्थापना कब हुई? 27 अप्रैल उन्नीस को। क्यूज्म का सूत्रपात पाब्लो पिकासो ने दिया था। क्यूज्म का क्विज्म क्विज्म का सूत्रपात किनके द्वारा दिया गया? पाब्लो पिकासो के द्वारा दिया गया। नासिक गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। तो नासिक कौन नदी के तट पर स्थित है? गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। बीबी का मकबरा औरंगजेब की पत्नी की कब्र है और बीबी के मकबरा को ही ताजमहल का फूहड़ नकल भी कहा गया है, क्योंकि लगभग ताजमहल के जैसा ही बनाया गया था इसको भी, उसके नकल करके, इसीलिए बीबी का मकबरा जो है उसे ताजमहल का फूहड़ नकल कहा जाता है, जो कि औरंगजेब अपने पत्नी के मरने के बाद उनके याद में बनवाए थे। लक्षद्वीप की राजधानी कावरती है। लक्षद्वीप समूह अरब सागर में स्थित है। लक्षद्वीप समूह कहाँ है? अरब सागर में स्थित है, तो इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टमाटर क्या है? एक फल है। लौंग जबकि एक फूल की कली से प्राप्त होता है। लौंग की अगर बात करें, ये दो क्वेश्चन हमेशा कंफ्यूज करते रहता है, तीन क्वेश्चन कि लौंग जो है फूल की कली से प्राप्त होता है। अगर चाय की बात करें तो वह पत्ती से प्राप्त होता है, लेकिन अगर कॉफी की बात करें तो वह बीज से प्राप्त होता है। तो ये तीनों आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्विट्जरलैंड का उपनाम प्लेग्राउंड ऑफ यूरोप है, यानी कि स्विट्जरलैंड को प्लेग्राउंड ऑफ यूरोप भी कहा जाता है। सबसे प्राचीनतम स्मारक अजंता की गुफाएं हैं। तो सबसे प्राचीनतम स्मारक की अगर बात करेंगे तो वह कौन सा है? अजंता की गुफाएं।
सार्क का सबसे पहला अध्यक्ष एच एम इरशाद थे। तो सार्क का सबसे पहले अरशद, जो अध्यक्ष थे वो कौन थे? एच एम इरशाद। अमेरिकी स्वतंत्रता की घोषणा जॉर्ज वाशिंगटन ने किया था। तो अमेरिकी स्वतंत्रता की घोषणा किनके द्वारा किया गया? जॉर्ज वाशिंगटन के द्वारा। तो यह भी याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन ओलंपिक खेल ग्रीस में प्रारंभ हुआ था। तो प्राचीन ओलंपिक खेल कहाँ प्रारंभ हुआ? ग्रीस में प्रारंभ हुआ। बोरोबुदूर का प्रसिद्ध बौद्ध मंदिर जावा इंडोनेशिया में स्थित है, जो कि बौद्ध धर्मों का सबसे बड़ा मंदिर है, जो कि जो कि इंडोनेशिया में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता कांस्य युगीन सभ्यता थी। तो सिंधु घाटी सभ्यता कैसी सभ्यता थी? कांस्य युगीन थी। डॉक्टर सुशीला नायर एकमात्र महिला है जो विश्व स्वास्थ्य संगठन की अध्यक्ष बनी। डब्ल्यू एच ओ विश्व स्वास्थ्य संगठन वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की एकमात्र महिला जो अध्यक्ष बनी थी वह कौन थी? डॉक्टर सुशीला नायर। तो नाम याद रखिएगा इनका। शक संवत का आरंभ 78 ईस्वी में हुआ था। तो शक संवत का आरंभ कब हुआ? 78 ईस्वी में। रेलगाड़ी शताब्दी एक्सप्रेस में शताब्दी का संबंध नेहरू के जन्म शताब्दी से है। तो शताब्दी एक्सप्रेस जो चलता है हमारे यहाँ, उसके, उसमें जो शताब्दी शब्द है उसका संबंध जो है नेहरू के जन्म शताब्दी से है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वप्रथम टेलीविजन उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में दिल्ली में दिखाया गया था। तो भारत में सबसे पहले टीवी कहाँ दिखाया गया? दिल्ली में दिखाया गया, और वो भी उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में। द्रवित पेट्रोलियम गैस, जिसको एलपीजी बोलते हैं, लिक्विड पेट्रोलियम गैस में मुख्यतः मीथेन, ब्यूटेन और प्रोपेन ये तीनों मिले होते हैं। तो एलपीजी जो गैस में हम लोग, जो गैस हम लोग घरों में खाना बनाने के लिए यूज करते हैं, उसमें किनका मिश्रण होता है? मीथेन, ब्यूटेन और प्रोपेन का मिश्रण होता है। मार्टिन हिंग्स एक प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी हैं। मार्टिना हिंग्स, मार्टिना हिंग्स जो हैं एक प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी हैं, तो इनके बारे में भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के संविधान के धारा 356 का संबंध राज्यों में राष्ट्रपति शासन लगाने से है। तो राज्य में जो राष्ट्रपति शासन लगाया जाता है वह हमारे संविधान के धारा 356 के अंतर्गत लगाया जाता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरपोल, इंटरपोल जो कि अंतर्राष्ट्रीय अपराधी पुलिस संगठन है, उसका मुख्यालय की अगर बात करें तो मुख्यालय कहाँ है? लियोन फ्रांस में है। तो इंटरपोल का मुख्यालय कहाँ है? लियोन फ्रांस में। संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल बेसबॉल है। तो संयुक्त राज्य अमेरिका का राष्ट्रीय खेल क्या है? बेसबॉल। राज्यसभा कभी नहीं विघटित होती है। तो राज्यसभा जो है, हम आप लोगों को पहले ही बताएँ कि राज्यसभा जो है कभी भंग नहीं होता है, इसलिए उसको अस्थायी सदन भी कहा जाता है।
तो यही बोल रहा है कि उसमें राज्यसभा जो है कभी विघटित नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पंचवर्षीय योजना को पीसी महालनोबिस ने प्रारंभ किया था। तो भारत में पंचवर्षीय योजना का then PC Mahalanobis को माना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी ने अपना पहला मुख्यालय अडियार में अठारह में स्थापित किया था। तो भारत में थियोसोफिकल सोसाइटी सबसे पहला अपना मुख्यालय अगर स्थापित किया तो वह अडियार में किया और कब किया? अठारह में। हॉफमैन कप, हॉफमैन कप का संबंध जो है वह टेनिस से संबंधित है, टेनिस खेल से। तो टेनिस खेल में जो है हॉफमैन कप दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्यू शब्द बिलियर्ड्स से संबंधित है। क्यू शब्द का जो प्रयोग है वह कहाँ किया जाता है? बिलियर्ड्स के खेलों में किया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहांगीर के दरबार में पक्षियों के चित्र बनाने वाला महान चित्रकार मंसूर था। तो जहांगीर जो है चित्रकारी के लिए अपने शासनकाल के दौरान प्रसिद्ध रहे और उनके दरबार में जो पक्षियों का चित्र है वह मंसूर के द्वारा बनाया जाता था। सिराजुद्दौला के शासनकाल में सत्रह सौ छप्पन में कोलकाता में ब्लैक होल, जिसको कि काल कोठरी के नाम से भी जानते हैं, की दुर्घटना हुई थी। और इसी काल कोठरी के बाद सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के बीच युद्ध लड़ा जाता है सत्रह सौ संतावन ईस्वी में, तो उसे भी आप जानते होंगे, जिसे प्लासी के युद्ध के नाम से जाना जाता है। तो यही ब्लैक होल की घटना जो है हुई थी, जिसमें अंग्रेजों को कैद करके रखा गया था, जिसमें बहुत सारे अंग्रेज मर जाते हैं, मात्र तेईस अंग्रेज जीवित बचते हैं एक सौ छियालीस में से। तो ये सारी चीज़ें हुई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेशवा पद को साहू मराठा राज्य के समय में वंशानुगत बना दिया गया था। तो पेशवा पद को साहू मराठा के समय में क्या बना दिया गया था? वंशानुगत, यानी वंश के अनुसार ही चलेगा, उसका बेटा फिर उसका बेटा फिर उसका बेटा राजा बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का पहला रसायन बंदरगाह दाहेज बंदरगाह जो है, जो कि कहाँ है? गुजरात में है। तो भारत का पहला रसायन बंदरगाह कौन है? दाहेज बंदरगाह, जो कहाँ है? गुजरात में है। मदर टेरेसा द्वारा स्थापित धर्म संघ मिशनरीज ऑफ चैरिटी कहलाता है। तो मदर टेरेसा द्वारा स्थापित धर्म क्या कहलाता है? Missionaries of charity. Next question है, वाजपेयी ताल वीरेंद्र कुमार वर्मा ने बनाया था। तो वाजपेयी ताल किनके द्वारा बनवाया गया? वीरेंद्र कुमार वर्मा के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बंगाल के नवाब मीर कासिम ने अठारहवीं सदी में अपनी राजधानी को मुंगेर हस्ताक्षरित किया था। तो यह वीवीआई क्वेश्चन है, यह क्वेश्चन कई बार पूछा गया बिहार के एग्जामों में कि बंगाल के नवाब मीर कासिम जो थे वह अठारहवीं सदी में अपनी राजधानी जो है कहाँ हस्तांतरित कर लिए थे? मुंगेर हस्तांतरित कर लिए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, मिस्र को नील का उपहार कहा जाता है। जो मिस्र देश है उसे नील नदी का उपहार कहा जाता है। चोल साम्राज्य राजेंद्र चोल प्रथम के अधीन उन्नति पर था। तो चोल साम्राज्य जो है सबसे ज्यादा अगर उन्नति किया तो वह राजेंद्र चोल प्रथम के शासनकाल के दौरान उन्नति किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गर्भाशय में आरेखित पेशी पाई जाती है। तो गर्भाशय में कैसी पेशी पाई जाती है? आरेखित पेशी पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सेस्ट्रीन बुढ़ापा रोकने की औषधि है। तो अगर बुढ़ापा को रोका जा सकता है तो कौन से औषधि से? सेस्ट्रीन से रोका जा सकता है। तो सेस्ट्रीन जो है बुढ़ापे रोकने की एक औषधि है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की संपरीक्षा तथा लेखा प्रणालियों का प्रधान नियंत्रक महालेखा परीक्षक होता है। तो भारत की संपरीक्षा तथा लेखा प्रणालियों का प्रधान नियंत्रण कौन होता है? महालेखा परीक्षक। नेक्स्ट क्वेश्चन, जूनियो अलास्का की राजधानी है। जूनियो कहाँ की राजधानी है? अलास्का की। आधुनिक ओलंपिक खेलों का आयोजन सर्वप्रथम अठारह सौ छियानवे में एथेंस में हुआ था। टीबी रोग के प्रतिरोध के लिए बीसीजी का टीका लगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अकबर का जन्म 1542 में अमरकोट में हुआ था। तो इसे आप याद रखिएगा कि अकबर का जन्म कब हुआ? 1542 में। और 1542 में ही शेरशाह सूरी के द्वारा सबसे पहले भारत में रुपया चलाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानव सर्वप्रथम उन्नीस सौ उनहत्तर में चंद्रमा पर उतरा था। तो मानव सर्वप्रथम चंद्रमा पर कब उतरा? उन्नीस सौ उनहत्तर में। बुध का एक दिन पृथ्वी के 90 दिनों के बराबर होता है। तो बुध का एक दिन कितने नब्बे पृथ्वी के 90 दिनों के बराबर होता है। जलियांवाला बाग नरसंहार के उत्तरदायी जनरल डायर को 1940 में उधम सिंह ने गोली मारी थी। तो जलियांवाला बाग जो हत्याकांड हुआ था उसके जो उत्तरदायी ठहराए गए थे जनरल डायर, उनको गोली किनके द्वारा मारा गया था? तो उधम सिंह के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रानी लक्ष्मीबाई के बचपन का नाम मनुबाई था। यह भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। और अंग्रेजों से लड़ती हुई कालपी के युद्ध में यह मारी गई थी। तो रानी लक्ष्मीबाई जो है कब मारी गई? अंग्रेजों से लड़ती हुई कालपी के युद्ध में यह मारी गई थी। कला की गंधार शैली का विकास कुषाण के समय में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, चरक प्राचीन औषधि से संबंधित है। जो चरक जो थे वह एक आयुर्वेदक थे, जो एक डॉक्टर कह सकते हैं आप प्राचीन काल में, तो वह प्राचीन औषधि से संबंधित थे। भारत का प्रथम नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र तारापुर, जो कि महाराष्ट्र में पड़ता है, स्थापित हुआ था। तो भारत का प्रथम नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र कहाँ स्थापित हुआ? तारापुर में स्थापित हुआ। और तारापुर कहाँ पड़ता है? महाराष्ट्र में पड़ता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम लोकसभा अध्यक्ष जीबी मावलंकर थे। तो प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? जीबी मावलंकर। नालंदा विश्वविद्यालय को कुमार गुप्त प्रथम ने बनवाया था। तो इसे आप याद रखिएगा कि नालंदा विश्वविद्यालय को कुमार गुप्त प्रथम के द्वारा बनवाया गया था और इसे बख्तियार खिलजी के द्वारा नष्ट कर दिया गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन, सूर्य और पृथ्वी के बीच दो ग्रह बुध और शुक्र आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भगीरथी और अलकनंदा देवप्रयाग में मिलकर गंगा बन जाती है। तो भगीरथी और अलकनंदा ये जो दो नदियां हैं देवप्रयाग में मिलती हैं और मिलने के बाद इसी को गंगा के नाम से जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जलोढ़ मिट्टी में कार्बनिक पदार्थ अधिक होती है। तो जलोढ़ मिट्टी में कौन से पदार्थ अधिक होते हैं? कार्बनिक पदार्थ। राष्ट्रपति का अभिभाषण केंद्रीय मंत्रिमंडल द्वारा तैयार किया जाता है। तो राष्ट्रपति का अभिभाषण जो किसके द्वारा तैयार किया जाता है? केंद्रीय मंत्रिमंडल के द्वारा। लेटेराइट मिट्टी में आयरन एवं सिलिका होती है। तो लेटेराइट मिट्टी जो होती है उसमें आयरन और सिलिका की मात्रा जो है वह अधिक होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो है कि पृथ्वी की त्रिज्या सबसे पहले इरेटोस्थनीज के द्वारा मापा गया था। तो पृथ्वी की त्रिज्या जो है सबसे पहले किसके द्वारा मापा गया? इरेटोस्थनीज के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी की अनुपस्थिति में भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व अरुणा आसिफ अली ने किया था। तो याद रखिएगा, यह भी क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि महात्मा गांधी जब अनुपस्थित थे भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान, तब भारत छोड़ो आंदोलन का नेतृत्व जो है वह अरुणा आसिफ अली के द्वारा किया गया था। और भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत 8 अगस्त 1942 के को हुआ था, वह कि महात्मा गांधी द्वारा उनका शुरुआत किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दशमलव प्रणाली का उदय भारत में हुआ। तो दशमलव प्रणाली का उदय कहाँ हुआ? भारत में हुआ था। प्लासी का युद्ध 23 जून सत्रह को सत्रह सौ सत्तावन के समय बंगाल का नवाब सिराजुद्दौला और रॉबर्ट क्लाइव के बीच में लड़ा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नर्मदा और ताप्ती नदियों के जल को सतपुड़ा श्रृंखला विभाजित करती है। तो सतपुड़ा पर्वत श्रेणी जो है वह नर्मदा और ताप्ती जो दो नदियां हैं उसके जल को विभाजित कर देता है, यानी कि वो दोनों नदियों के बीच में सतपुड़ा पर, सतपुड़ा पर्वतमाला है। Next question, Garo hills Meghalaya में स्थित है। तो गारो, खासी और जयंतियां ये तीनों पहाड़ी जो है वह मेघालय में है और साथ ही साथ इन तीनों नाम की जनजाति गारो, खासी और जयंतिया नाम की जनजाति जो है वह मेघालय में ही निवास करती है। प्रथम भारतीय जो ब्रिटिश संसद का सदस्य हुए थे वह थे दादा भाई नौरोजी। दादा भाई नौरोजी एक ऐसे भारतीय हुए जो ब्रिटेन में जाके वहां चुनाव जीते और ब्रिटिश संसद का सदस्य बने थे। जापान की राजधानी टोक्यो होंशू द्वीप पर स्थित है। तो जापान की राजधानी कहाँ है? टोक्यो है, जो होंशू द्वीप पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, carbon dioxide gas green house gas है। तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस जो है कैसी गैस है? ग्रीन हाउस गैस है। इसमें मीथेन गैस भी शामिल होता है ग्रीन हाउस गैस में। प्याज में फास्फोरस पाया जाता है, इसे आप याद रखिएगा। हीरा में क्रांतिक कोण हीरा का क्रांतिक कोण जो है वह 24.4 डिग्री होता है। तो हीरा क्रांतिक कोण कितना होता है? 24.4 डिग्री। वर्षा की छोटी छोटी बूंदें पृष्ठ तनाव के कारण गोल हो जाती है। वायु का बुलबुला जल में अवतल लेंस की भांति कार्य करता है। तो वायु का बुलबुला जो है जल में अवतल लेंस की भांति कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वॉशिंग मशीन अपकेंद्रण के सिद्धांत पर कार्य करता है। तो वॉशिंग मशीन कौन सिद्धांत पर कार्य करता है? अपकेंद्रण के सिद्धांत पर। सामान्य अवस्था में गैसें विद्युत की कुचालक होती है। समान अवस्था में जब गैस रहता है तो वह विद्युत का, विद्युत का क्या होता है? कुचालक होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग अब बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। हम लोग का नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक्स किरणों का खोज रॉन्टजन के द्वारा किया गया था। तो एक्स किरणों की खोज किसने की? रॉन्टजन ने किया था। भूकंप को सिस्मोग्राफ नामक यंत्र से मापा जाता है। उत्तरी ध्रुव पर पहुंचने वाला प्रथम व्यक्ति रॉबर्ट पियरी था। तो उत्तरी ध्रुव पर सबसे पहले कौन पहुंचा? Robert Peary. रेडियो सक्रियता के आविष्कारक हेनरी बेकुरल थे। तो रेडियो सक्रियता के आविष्कारक कौन थे? हेनरी बेकुरल। रमन प्रभाव के आविष्कारक सीवी रमन थे। तो रमन प्रभाव के आविष्कारक कौन थे? सीवी रमन थे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नॉर्वे को मध्यरात्रि या अर्धरात्रि का सूर्य वाला देश कहा जाता है। तो अर्धरात्रि या मध्यरात्रि वाला सूर्य का देश किसे कहा जाता है? नॉर्वे को कहा जाता है। भारत में प्रथम आम चुनाव उन्नीस सौ इक्यावन बावन ईस्वी में हुआ था। सबसे पहले भारत में आज़ादी के बाद उन्नीस सौ इक्यावन बावन में आम चुनाव हुआ था, जिसमें जनता ने प्रत्यक्ष रूप से भाग लेकर के वोटिंग किया था। स्वतंत्र भारत के प्रथम एवं अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल सी राजगोपालाचारी थे। तो ये प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल भी थे और अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल भी थे जो स्वतंत्रता के बाद बने थे, सी राजगोपालाचारी। भारत की लोकसभा में कुल 545 सीटें हैं। तो 545 सीटें लोकसभा में भारत की है, ये आप लोग जानते होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अकबर के पिता का नाम हुमायूं है। अकबर के पिता का नाम क्या था? हुमायूं था। उन्नीस में अर्थशास्त्र के क्षेत्र में प्रोफेसर अमर्त्य सेन को नोबेल पुरस्कार मिला था। तो अमर्त्य सेन को मिला था इकोनॉमिक के क्षेत्र में, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में, और यह नोबेल पुरस्कार कब मिला था? उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में मिला था। एक जनवरी 1999 को 11 देशों ने यूरो को अपनी आधिकारिक मुद्रा के रूप में अपनाया था। तो यूरो को अपने आधिकारिक मुद्रा के रूप में 11 देशों के द्वारा कब अपनाया गया? 1 जनवरी 1999 को अपनाया गया था। विश्व का सबसे व्यस्त हवाई अड्डा कैनेडी है। तो विश्व का सबसे व्यस्त हवाई अड्डा का नाम क्या है दोस्तों? कैनेडी है। विजय स्तंभ चित्तौड़ में है। विजय स्तंभ कहाँ है? चित्तौड़ में। और चित्तौड़ कहाँ पड़ता है? राजस्थान में पड़ता है। तो इसे आप याद रखिएगा कि विजय स्तंभ कहाँ है? चित्तौड़ में है। और चित्तौड़ कहाँ पड़ता है? राजस्थान में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक माइक्रोन बराबर 0.001 मिलीमीटर होता है। तो एक माइक्रोन बराबर कितना होता है? 0.001 मिलीमीटर। वेग परिवर्तन की दर को त्वरण कहा जाता है। Change in velocity is called acceleration. तो वेग की परिवर्तन को दर को क्या कहा जाता है? त्वरण कहा जाता है। आणविक संघटन के द्वारा ऊष्मा का संप्रेषण चालन कहलाता है। आणविक संघटन के द्वारा ऊष्मा का संप्रेषण क्या कहलाता है? चालन कहलाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के संस्थापक एओ ह्यूम थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना जो है एओ ह्यूम के द्वारा 28 दिसंबर 1885 ईस्वी को किया गया था। कैटफिश बिना शल्क वाली मछली है। बिना शल्क वाली मछली कौन सी है? कैटफिश है। ध्वनि की अधिकतम गति इस्पात में होती है, यानी ध्वनि सबसे ज्यादा तेज किसमें चलता है? ठोस में चलता है, इस्पात में चलता है, लोहा में चलता है। तो ध्वनि की अधिकतम गति किसमें होगी? इस्पात में होगी। भारत में सर्वाधिक चांदी चांदी उत्पन्न करने वाला प्रदेश राजस्थान है। तो चांदी जो है भारत में सबसे ज्यादा कहाँ उत्पन्न होता है? राजस्थान में उत्पन्न होता है। हमारे संविधान के आठवें अनुसूची में अब तक 22 भाषाओं को शामिल किया गया है। तो हमारे संविधान में अब तक जो हमारे संविधान में भाषाओं का संबंध जो है वह आठवीं अनुसूची से है और अब तक आठवीं अनुसूची में 22 भाषाओं को मान्यता प्राप्त है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपेक्षिक आर्द्रता को जो है हाइग्रोमीटर से मापा जाता है। तो आपेक्षिक आर्द्रता किससे मापा जाता है? हाइग्रोमीटर से। संचारात्मक बेरोजगारी, संरचनात्मक बेरोजगारी अपर्याप्तता उत्पादक क्षमता के कारण उत्पन्न होती है। पुस्तक रोजेज इन दिसंबर के लेखक एम सी छागला हैं। तो पुस्तक रोजेज इन दिसंबर के लेखक कौन है? एम सी छागला। प्रसिद्ध ब्रॉडवे न्यूयॉर्क शहर में है। प्रसिद्ध ब्रॉडवे जो है वह कौन से शहर में है? न्यूयॉर्क में है। एम्स्टरडैम से एक्सटेल नदी गुजरती है। एम्स्टरडैम से कौन सी नदी गुजरती है? एक्सटेल नदी गुजरती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत का राष्ट्रपति बनने के लिए न्यूनतम आयु कितना है दोस्तों? तो न्यूनतम आयु 35 वर्ष है। अगर आप भारत के राष्ट्रपति का चुनाव लड़ना चाहते हैं तो आपका न्यूनतम एज 35 वर्ष होना चाहिए। पांचवी पंचवर्षीय योजना जो कि 1974 से 78 में आया था, तो उसका उद्देश्य क्या था? गरीबी हटाना था। तो पांचवी पंचवर्षीय योजना का उद्देश्य था गरीबी हटाना, जो कि उन्नीस सौ चौहत्तर से अठहत्तर के बीच में चलाया गया था। अलमाती कजाकिस्तान देश की राजधानी है। तो कजाकिस्तान देश की राजधानी कौन सी है? अलमाती। लेब्राडोर ठंडी जलधारा है। लेब्राडोर कैसी जलधारा है? ठंडी जलधारा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
संगीत ना, नाटक एकेडमी की स्थापना उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में नई दिल्ली में हुई थी। तो संगीत नाटक नाटक एकेडमी की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ तिरपन में नई दिल्ली में हुई। भारत में दशमलव मुद्रा प्रणाली उन्नीस सौ सत्तावन में शुरू हुई थी। तो भारत में दशमलव मुद्रा प्रणाली कब शुरू हुई? उन्नीस सौ सत्तावन में। सुखना झील चंडीगढ़ में स्थित है। सुखना झील कहाँ है दोस्तों? चंडीगढ़ में। और चंडीगढ़ के वास्तुकार का अगर नाम पूछ दे तो कौन है? ली कार्बोजियर हैं। चंडीगढ़ जो है ली कार्बोजियर के द्वारा बसाया गया एक शहर था। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग बढ़ेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक राज्य का राज्यपाल अपने कृत्य के लिए राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। तो राज्यपाल जो कि राज्य में नियुक्त किया जाता है वह जो है राष्ट्रपति के द्वारा ही नियुक्त किया जाता है और वह राष्ट्रपति के प्रति उत्तरदायी होता है। माउंट एवरेस्ट पर विजय पाने वाली पहली महिला जुनको तेवई थी, जो कि 16 मई उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी को सबसे पहले माउंट एवरेस्ट पे चढ़ी थी। तो माउंट एवरेस्ट पे चढ़ने वाली पहली महिला अगर पूछेगा तो कौन है? जुनको तेवई। लेकिन अगर पुरुष पूछेगा कि माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले सबसे पहले व्यक्ति कौन थे या पुरुष कौन थे, तो शेरपा तेंजिंग एवं सर एडमंड हिलेरी थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष उन्नीस सौ सतासी में भारत रत्न से सम्मानित होने वाले प्रथम विदेशी व्यक्ति कौन थे? खान अब्दुल गफ्फार खान। तो उन्नीस सौ सतासी में इन्हें भारत रत्न से सम्मानित किया गया था, जो कि प्रथम विदेशी नागरिक थे खान अब्दुल गफ्फार खान। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यह एक पाकिस्तानी व्यक्ति थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंद्रधनुष के मध्य हरा रंग होता है। बीचों बीच में कैसा रंग होता है इंद्रधनुष का? हरा रंग। लाल रंग का तरंगदैर्ध्य सबसे अधिक होता है। सूर्य के प्रकाश को संकेंद्रित करने के लिए अवतल लेंस का प्रयोग किया जाता है या उपयोग किया जाता है। तो सूर्य के प्रकाश को जो है संकेंद्रित एक जगह पे केंद्रित कौन करता है? अवतल लेंस करता है। मोबाइल सिम कार्ड में सिम का फुल फॉर्म होता है सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल। तो सिम का फुल फॉर्म याद रखिएगा आप, क्या होता है? सब्सक्राइबर आइडेंटिटी मॉड्यूल होता है। और अगर doston aap logon ko ये वीडियो का श्रृंखला अच्छा लग रहा है तो आप हमारे चैनल कॉन्सेप्चुअल क्लासेज को सब्सक्राइब कर लें, ताकि इसी तरह के वीडियो जो हैं हम लोग लाते रहें, और हमारे वीडियो को लाइक भी कर दें, ताकि जिससे हम लोग को मोटिवेशन मिलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोम को विश्व का अपर अपरिवर्तनीय शहर कहा जाता है। तो रोम को जो है विश्व का अपरिवर्तनीय शहर कहा जाता है। नेशनल डिफेंस एकेडमी एनडीए का मुख्यालय कहाँ है दोस्तों? तो इसका मुख्यालय खड़गवासला में है। नेशनल डिफेंस एकेडमी एनडीए का मुख्यालय कहाँ है? खड़गवासला में है। खालसा पंथ के संस्थापक गुरु गोविंद सिंह थे। गुरु गोविंद सिंह सिख के दसवें गुरु थे, आप जानते हैं, और इन्हीं के द्वारा खालसा पंथ की स्थापना की गई थी। पुरुषों में रक्त क्षीणता विटामिन बी ट्वेल्व यानी बी बारह की कमी के कारण होता है। तो पुरुषों में रक्त क्षीणता किसके कारण होता है? विटामिन बी बारह की कमी के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराणा रंजीत सिंह के राज्य की राजधानी लाहौर थी।
कुष्ठ रोग बीमारी जीवाणु संक्रमण के कारण होता है। तो कुष्ठ रोग जो बीमारी होता है वह किसके कारण होता है? जीवाणु के कारण होता है। भुगतान संतुलन शब्द आयात तथा निर्यात के मध्य अंतर को संदर्भित करता है। भुगतान संतुलन जो शब्द है वह आयात तथा निर्यात के मध्य अंतर को संदर्भित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, खाद्य संसाधन तथा संचय द्वारा विटामिन सी अधिकांश रूप से प्रभावित होता है। जैसे कि किसी भी खाद खाने वाले सामान को अगर हम उसको संचय करते हैं, उसको एक जगह जमा करते हैं, तो उससे विटामिन सी जो है नष्ट होने लगता है। अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष I M F international monetary fund का प्रमुख कार्य सदस्य देशों की भुगतान संतुलन समस्याओं में सहायता करना है। I am F जो है क्या करता है? अपने सदस्य देशों के भुगतान संतुलन समस्याओं में सहायता करता है। बाई टू के समस्या कंप्यूटर से संबंधित है। बाई टू के समस्या जो किस संबंधित है? कंप्यूटर से संबंधित है। I S O nine thousand अच्छे प्रबंधक का मानक है। I S O nine nine thousand जो है क्या है? अच्छे प्रबंध का मानक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोल्ड लेक टेनिस प्रतियोगिता ग्रैंड स्लैम में सम्मिलित नहीं है। तो गोल्ड लेक टेनिस प्रतियोगिता ग्रैंड स्लैम में सम्मिलित नहीं है। जल सतह की अधिकतम गहराई मेरियाना ट्रेंच, मेरियाना गर्त जो कि प्रशांत महासागर में अवस्थित है। पद डाउन अंडर ऑस्ट्रेलिया को इंगित करता है। जो पद डाउन अंडर जो वर्ड है वो किसको इंगित करता है? ऑस्ट्रेलिया को इंगित करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। एशिया का प्राचीन तथा विशालतम बौद्ध मठ लिहासा लहासा तिब्बत में है। तो एशिया का सबसे प्राचीनतम बौद्ध मठ कौन है? लहासा है, जो कहाँ है? तिब्बत में स्थित है। परम पद कंप्यूटर से संबंधित है। परम पद किससे संबंधित है? कंप्यूटर से संबंधित है। चौथा खंभा या चौथा स्तंभ प्रेस को कहा गया है, तो इसे आप याद रखिएगा कि चौथा स्तंभ हमारे देश का किसे कहा गया है? प्रेस को कहा गया है। ओजोन जो है सूर्य की परावैज्ञानिक किरणों को पृथ्वी तक आने से रोकती है और परावैज्ञानिक किरणों से हम लोगों की रक्षा करती है। क्राई एक संगठन है जो बहिष्कृत बच्चों के कल्याण से संबंधित है। सी आर वाई क्राई जो है एक संगठन है जो बहिष्कृत बच्चों के कल्याण से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड प्रौढ़ शिक्षा को भौतिक सुविधाएं प्रदान करने के लिए चालू किया, चालू किया गया था। तो इसे आप याद रखिएगा। हैदराबाद जो है वह कौन सी नदी के किनारे है? मूसी नदी के किनारे अवस्थित है। तो हैदराबाद के बारे में भी याद रखिएगा कि हैदराबाद कौन नदी के किनारे है? मूसी नदी के किनारे अवस्थित है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत संयुक्त राष्ट्र संघ के सुरक्षा परिषद का अस्थायी सदस्य नहीं है। तो इसे आप याद रखिएगा कि भारत जो है यूएनओ का अस्थायी सदस्य नहीं है। यूएनओ का जो अस्थायी सदस्य है वो पांच ही देश है, आप जानते हैं उसके बाद बारे में।
फ्रांस, रूस, अमेरिका, चाइना और इंग्लैंड, ये पाँच देश जो हैं वो भारत के, भारत जो संयुक्त राष्ट्र संघ है उनके अस्थायी सदस्य देश हैं और भारत जो है संयुक्त राष्ट्र संघ का अस्थायी सदस्य देश नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, स्वर्ण मंदिर सिख धर्म से संबंधित है। तो स्वर्ण मंदिर जो अमृतसर में है वह सिख धर्मों के लिए प्रसिद्ध है, सिख धर्म के गुरु के द्वारा जो है उन्हें बनाया गया था। तो स्वर्ण मंदिर जो है अमृतसर वाला वह सिख धर्म के लिए संबंधित है, जानते हैं आप लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत ने ओलंपिक खेलों में पहला स्वर्ण पदक 1928 ईस्वी में हॉकी में जीता था। तो भारत ओलंपिक खेलों की अगर बात करें तो सबसे पहले स्वर्ण पदक जीता था हॉकी के क्षेत्र में, और कब जीता? 1928 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शक संवत पर आधारित राष्ट्रीय पंचांग का प्रथम महीना चैत तथा अंतिम महीना फागुन होता है। तो आप लोग जानते हैं कि शक संवत पर आधारित जो कैलेंडर होता है उसका पहला महीना चैत होता है और अंत महीना फागुन होता है। जानते हैं किस तरीके से होता है, चैत, वैशाख, जेठ, आषाढ़, सावन, भादो, आश्विन, कार्तिक, अगहन, पूस, माघ, फागुन। तो लास्ट महीना फागुन होता है और प्रथम महीना चैत होता है, तो इसे आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आदि मानव ने सबसे पहले आग जलाना सीखा था। तो सबसे पहले क्या सीखा था? आग जलाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, दक्षिणी गंगा गोदावरी नदी को कहा जाता है। यहाँ से दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, एक पूछा जाता है दक्षिण गंगा, तो दक्षिण गंगा गोदावरी नदी को कहा जाता है, लेकिन दक्षिण की गंगा कावेरी नदी को कहा जाता है। तो ये दोनों क्वेश्चन को याद रखिएगा, दोनों में कंफ्यूजन होता है। दक्षिण की गंगा पूछे तो कावेरी हो जाएगा, लेकिन दक्षिण गंगा सिर्फ पूछे तो गोदावरी नदी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जफरनामा के लेखक गुरु गोविंद सिंह हैं। तो गुरु गोविंद सिंह के बारे में आप जानते हैं, सिख के दसवें गुरु थे और उन्हीं के द्वारा जफरनामा लिखा गया था। नेक्स्ट, अमृतसर के संस्थापक गुरु रामदास थे और यही अमृतसर में ही आप लोगों को पता है, अमृतसर में ही है गोल्डन टेम्पल, जो स्वर्ण मंदिर जिसे कहा जाता है, अभी पढ़े थे इसके पहले। और उस जो अमृतसर जो शहर है वह गुरु रामदास के द्वारा बसाया गया था, जो कि सिख के चौथे गुरु थे। तो इनके बारे में आप याद रखिएगा, सिख के चौथे गुरु गुरु रामदास के द्वारा जो है अमृतसर शहर को बसाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इकसठवां संविधान संशोधन विधेयक अठारह सौ नवासी द्वारा मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दिया गया था। तो पहले जो था 21 वर्ष था मतदान की आयु, लेकिन इकसठवां संविधान संशोधन हुआ उन्नीस सौ नवासी ईस्वी में और इस संशोधन में 21 वर्ष से आयु को घटा करके 18 वर्ष कर दिया गया, जो कि अभी वर्तमान में हम लोगों के मतदान की आयु सीमा कितनी है, 18 वर्ष है। तो यह जो है इकसठवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ नवासी के द्वारा घटाया गया था। नेक्स्ट, दो बार एवरेस्ट पर चढ़ने वाली भारतीय महिला संतोष यादव थी। तो दो बार एवरेस्ट पर कौन चढ़ी? तो वह महिला का नाम था Santosh Yadav. Next question, India House Britain में स्थित है। तो इंडिया हाउस कहाँ है? ब्रिटेन में है। सुनने में नाम ऐसा लगता है कि यहाँ कंफ्यूजन हो जाएगा कि इंडिया का बात कर रहा है, लेकिन इंडिया हाउस जो है वह कहाँ है? ब्रिटेन में है। नेक्स्ट, तैमूर लंग के आक्रमण का परिणाम तुगलक वंश का पतन था। तो तैमूर लंग के आक्रमण के कारण ही तुगलक वंश का अंत हो गया था, तुगलक वंश का पतन हो गया था। नेक्स्ट, सरस्वती सम्मान के प्रथम प्राप्तकर्ता हरिवंश राय बच्चन थे। आप जानते हैं हरिवंश राय बच्चन को, और हरिवंश राय बच्चन को ही सबसे पहले सरस्वती सम्मान प्रदान किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल काल में सूरत एक प्रमुख बंदरगाह था जिसे बाबुल का मक्का भी कहा जाता था। तो मुगल काल में सूरत एक प्रमुख बंदरगाह था जिसे बाबुल के मक्का के नाम से भी जाना जाता था, तो इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, दीप शिखा पद का रचनाकार महादेवी वर्मा है। तो महादेवी वर्मा के द्वारा क्या लिखा गया है? दीप शिखा। तो दीप शिखा किनकी रचना है? महादेवी वर्मा का। Next, Harry Potter and the Goblet of Fire के लेखक जेके रॉलिंग है। तो हैरी पॉटर बुक का नाम याद रखिएगा आप, Harry Potter and the Goblet of Fire, तो लेखक इनके कौन है? जेके रॉलिंग। नेक्स्ट, भारत का 28वां राज्य झारखंड है। तो झारखंड जो है भारत का कैवा राज्य है? तो 28वां राज्य बना था। आप जानते हैं 15 नवंबर 2000 को झारखंड जो है अलग हुआ था और झारखंड जो है भारत को, भारत का 28वां राज्य बना था। तो डेट आप याद रख सकते हैं 15 नवंबर 2000। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गरीबी रेखा का मापन कैलोरी खपत पर आधारित होता है। तो गरीबी रेखा जो मापी जाता है तो प्रत्येक व्यक्ति कितना कैलोरी ऊर्जा का खपत कर रहा है डेली, उसके बेसिस पर जो है गरीबी रेखा का मापन होता है। नेक्स्ट, मूल्य परिवर्तन पर वृद्धि या ह्रास करने की प्रवृत्ति मांग का लचीलापन होता है। तो मूल्य में क्या परिवर्तन होगा, मूल्य में वृद्धि होगा या ह्रास होगा, यह वस्तु के मांग पर डिपेंड करता है, यानी मांग के लचीलापन पे डिपेंड करता है। नेक्स्ट, पूंजी वह संपत्ति है जिसका प्रयोग संपत्ति अर्जित करने के लिए किया जाता है। तो पूंजी यानी कि पैसा जो आप जमा करके रहते हैं उसे पूंजी कहा जाता है। तो पूंजी वह संपत्ति है जो कि संपत्ति अर्जित करने में सहायक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंद्र ग्रहण लगता है जब पृथ्वी और सूर्य एवं चंद्रमा के बीच में आ जाता है।
जब पृथ्वी जो है सूर्य और इधर चंद्रमा, इन दोनों के जब बीच में आ जाएगा पृथ्वी तो लगता है यहाँ हम लोगों का क्या चंद्र ग्रहण लगता है, तो इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक लैंप की बत्ती में तेल ऊपर चढ़ने का कारण केशिकत्व क्रिया है। तो तेल जो चढ़ता है ऊपर किसी लैंप में या किसी लालटेन में, तो वह क्रिया जो है वह केशिकत्व क्रिया के कारण ऊपर चढ़ता है तेल। नेक्स्ट, संविधान सभा की अध्यक्षता डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा किया गया था। संविधान सभा के पहले अस्थायी सदस्य सदस्य जो है सबसे पहले डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया गया और बाद में संविधान सभा का अस्थायी सदस्य जो है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को चुन लिया गया था, तो इन्हीं के द्वारा अध्यक्षता किया गया था। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 32 के अंतर्गत एक नागरिक अपने मौलिक अधिकार के प्रवर्तन हेतु उच्चतम न्यायालय जा सकता है। तो अगर किसी व्यक्ति के मौलिक अधिकारों का हनन होता है तो अनुच्छेद 32 में यह प्रावधान है कि वह अपने मौलिक अधिकार के बचाव के लिए उच्चतम न्यायालय यानी कि सुप्रीम कोर्ट तक वह जा सकता है, तो इसे याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संपत्ति का अधिकार मौलिक अधिकार नहीं है। तो संपत्ति का अधिकार पहले मौलिक अधिकार था, लेकिन संपत्ति के अधिकार को मौलिक अधिकार से हटा करके इसे कानूनी अधिकार कर दिया गया है। नेक्स्ट, झारखंड उत्तरी गोलार्ध में स्थित है। तो झारखंड कौन गोलार्ध में पड़ता है? उत्तरी गोलार्ध में पड़ता है। नेक्स्ट है, बारह मासा की रचना मलिक मोहम्मद जायसी ने की थी। बारह मासा नामक बुक की जो रचना है वह मलिक मोहम्मद जायसी के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सातवीं पंचवर्षीय योजना में गरीबी रेखा को परिभाषित किया गया है। तो सातवीं पंचवर्षीय योजना जो है वह 1985 से 90 के बीच में आया था और इसमें गरीबी रेखा को परिभाषित किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख सकते हैं आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, द्वार समुद्र मंदिर में होयसाला भवन कला का सर्वोत्तम उदाहरण मिलता है। तो द्वार समुद्र मंदिर जो द्वार समुद्र के द्वारा बनवाया गया होयसाला भवन में जो है कला का सर्वोत्तम उदाहरण मिलता है। नेक्स्ट है, भूमंडल पर कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच अवस्थित क्षेत्र दक्षिण समशीतोष्ण कटिबंध कहलाता है। तो कर्क रेखा और मकर रेखा दोनों के बीच में आप जानते हैं कि साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी गोलार्ध को कर्क रेखा और साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी गोलार्ध को मकर रेखा कहा जाता है और इन दोनों के बीच का जो स्थान है उसे दक्षिणी समशीतोष्ण कटिबंध कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर समशीतोष्ण क्षेत्र में मौसम परिवर्तन का अधिकतर प्रभाव का अनुभव होता है। तो मौसम परिवर्तन का जितना प्रभाव जो है वो देखा जाता है उत्तर समशीतोष्ण क्षेत्र में। नेक्स्ट है, कौटिल्य का अर्थशास्त्र राजनीति से संबंधित है। कौटिल्य के द्वारा जो अर्थशास्त्र लिखा गया है उसे वह जो है राजनीति के लिए जाना जाता है, उसमें राजनीति की बातें बताई गई है, पॉलिटिक्स की बातें बताई गई है। नेक्स्ट, सबसे बड़ा कपास उत्पादक देश चीन है। तो कपास का उत्पादन सबसे बड़ा जो देश है वह कौन सा देश है? चीन है। चीन में सबसे ज्यादा कपास उपजाई जाती है। नेक्स्ट, महान्यायवादी संसद सदस्य बने बिना भी पार्लियामेंट की कार्रवाई में भाग ले सकते हैं। यानी कि महान्यायवादी एक ऐसा पद होता है जो कि संसद के अगर वो सदस्य नहीं है, अगर वो चुनाव कहीं से नहीं भी जीत के आए हैं, फिर भी वह संसद में बैठ सकते हैं, पार्लियामेंट में बैठ सकते हैं और उसके कार्रवाई में भाग ले सकते हैं। तो यह एकमात्र पद है महान्यायवादी का पद। नेक्स्ट, विषुवत से दूरी किसी क्षेत्र की वर्षा को प्रभावित नहीं करती है। तो विषुवत रेखा से कितनी दूरी है, यह जो है किसी क्षेत्र की वर्षा क्षेत्र को प्रभावित नहीं करती है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान की न्यायिक पुनरीक्षण विशेषता को अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया गया है। तो यह जो नियम है कि हमारे संविधान में संशोधन किया जा सकता है, उसको पुनः जांच के अगर कहीं पे कुछ दिक्कत हो तो उसे फिर से सुधारा जा सकता है। तो यह नियम जो है अमेरिका के संविधान से हमारे संविधान में लिया गया है। नेक्स्ट, विश्व बैंक की आसान ऋण प्रदाता संस्था इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन है। तो विश्व बैंक की आसान ऋण प्रदाता संस्था कौन है? International development association. Next question की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डेक्टिलोलॉजी शारीरिक विकलांगों से संबंधित है। तो डेक्टिलोलॉजी में किसका अध्ययन होता है? शारीरिक विकलांगों का अध्ययन होता है। नेक्स्ट, एंजाइम मूलतः प्रोटीन होते हैं। यह क्वेश्चन पहले भी आ चुका है। तो एंजाइम मुख्यतः किस चीज के बने होते हैं? प्रोटीन के बने होते हैं। नेक्स्ट, लज्जा पुस्तक का लेखक तस्लीमा नसरीन है। तो लज्जा पुस्तक जो है किनके द्वारा लिखा गया है? तस्लीमा नसरीन के द्वारा लिखा गया है। नेक्स्ट, आधुनिक सिख का जन्म 12 अप्रैल 1699 में हुआ था। तो आधुनिक सिख का जन्म कब हुआ? 12 अप्रैल 1699। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नीलगिरी पहाड़ियों पर उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन पाए जाते हैं। तो उष्णकटिबंधीय सदाबहार वन कहाँ पाए जाते हैं? नीलगिरी की पहाड़ियों पर। नेक्स्ट, यूफ्रेट्स व टिग्रिस नदियां इराक में बहती है। तो दोनों नदियों को आप नाम याद रखिएगा दोस्तों, यूफ्रेट्स व टिग्रिस, ये दोनों नदियां कहाँ बहती है? तो इराक में बहती है। नेक्स्ट, विकसित देश डेनमार्क के पास कोई परमाणु कार्यक्रम नहीं है। तो डेनमार्क विकसित देश होते हुए भी इसके पास कोई भी परमाणु कार्यक्रम नहीं है, परमाणु बम नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्राचीन यूनान में अपोलो को सूर्य का देवता माना जाता है। तो प्राचीन यूनान में अपोलो एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्हें कि सूर्य देवता माना जाता था।
नेक्स्ट, वर्तमान में पांचाल को पंजाब कहा जाता है। तो वर्तमान में जो पंचाल पहले थे, पंचाल नरेश आप रामायण में देखते होंगे, आपको सुनने को मिलता है, तो इसी पंचाल के क्षेत्र को अब जो है पंजाब कहा जाता है। नेक्स्ट, द लास्ट सपर नामक प्रसिद्ध पेंटिंग के कृतिकार लियोनार्डो दा विंसी हैं। और लियोनार्डो दा विंसी जो है कहाँ के निवासी हैं? इटली के निवासी हैं। तो इन्हीं के द्वारा द लास्ट सपर नामक प्रसिद्ध पेंटिंग की गई थी। नेक्स्ट, राष्ट्रपति का चुनाव संसद के दोनों सदनों तथा राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य से बने निर्वाचक मंडल द्वारा किया जाता है। तो राष्ट्रपति के चुनाव में भाग कौन-कौन लेते हैं? तो राष्ट्रपति के दोनों सदनों के सदस्य भाग लेते हैं, राज्य विधानसभा के निर्वाचित सदस्य भाग लेते हैं। तो इन्हीं के द्वारा जो है राष्ट्रपति का चुनाव किया जाता है। नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा के लिए कोरम कुल सदस्यों का दसवां भाग है, यानी एक बटा दस है। कोरम क्या होता है इसके बारे में समझते हैं। कोरम जो होता है कि न्यूनतम संख्या जो कि लोकसभा में बैठ सकती है। कहीं भी कोरम का मतलब ये होता है कि वहां कम से कम इतना व्यक्ति को तो आना ही चाहिए। तो लोकसभा का कोरम कितना है? एक बटा दस है, यानी कुल, कुल जितना व्यक्ति है उसका एक बटा दसवां भाग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के द्वारा दिया जाता है। तो राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार किसके दिया, दिया जाता है? सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय के द्वारा। नेक्स्ट, राज्य सरकार के लिए राजस्व का सर्वोत्तम स्रोत बिक्री कर है। तो राज्य सरकार को जो राजस्व कर वसूलता है राज्य सरकार, उसका सर्वोत्तम स्रोत क्या है? तो वह बिक्री कर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, टेटनस बैक्टीरिया के संक्रमण के कारण होता है। तो टेटनस क्यों होता है? तो वह बैक्टीरिया के संक्रमण के कारण होता है। नेक्स्ट, मनुष्य की हृदय की सामान्य स्पंदन गति बहत्तर बार प्रति मिनट होता है। तो मनुष्य का शरीर जो है, सॉरी दोस्तों, मनुष्य का हृदय जो है वह एक मिनट में बहत्तर बार धड़कता है। नेक्स्ट, मुमताज महल औरंगजेब की माँ थी। तो मुमताज महल जो थी वह किसकी माँ थी? औरंगजेब की माँ थी। नेक्स्ट, द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनचालीस से पैंतालीस ईस्वी में पर्ल हार्बर पर जापान ने हमला किया था। तो द्वितीय विश्व युद्ध में, द्वितीय विश्व युद्ध लड़ा गया उन्नीस सौ उनचालीस से पैंतालीस में, और इसमें जापान जो है पर्ल हार्बर पर हमला किया था। द्वितीय विश्व युद्ध से और कई सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, पूछे जाते हैं कि द्वितीय विश्व युद्ध जो है उन्नीस सौ उनचालीस से पैंतालीस के बीच में लड़ा गया था, तो इसका डेट आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उड़ीसा 1936 में राज्य बना था। तो 1936 में जो है उड़ीसा अलग हो गया था और 1936 में वह अलग होकर एक नया राज्य बना था। नेक्स्ट, नोबेल पुरस्कार रॉयल स्वीडिश अकादमी द्वारा दिया जाता है? तो नोबेल पुरस्कार जो दिया जाता है वह रॉयल स्वीडिश एकेडमी, स्वीडन का एक एकेडमी है, उसी के नाम पर दिया जाता है नोबेल पुरस्कार। तो इसके बारे में याद रखिएगा आप। और नेक्स्ट क्वेश्चन है कि थीन बांध जो है वह रावी नदी पर स्थित है। तो थीन बांध किस नदी पे है? रावी नदी पे है। चलिए अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का कि प्रथम गवर्नर जनरल कौन था? तो प्रथम governor general Lord William Bentinck थे। नेक्स्ट, स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल एवं अंतिम वायसराय लॉर्ड माउंटबेटन थे। अगर पूछेगा कि भारत का प्रथम गवर्नर जनरल आजादी से पहले तो लॉर्ड विलियम बेंटिक, लेकिन स्वतंत्र भारत का प्रथम गवर्नर जनरल अगर पूछेगा तो लॉर्ड माउंटबेटन, और यही अंतिम वायसराय भी थे। तो भारत के अंतिम वायसराय एवं स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल लॉर्ड माउंटबेटन थे। लेकिन यहाँ से क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन आप देखिएगा, स्वतंत्र भारत के प्रथम तथा अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल कौन थे? यहाँ भारतीय है दोस्तों, और यहाँ पे सिर्फ गवर्नर जनरल है स्वतंत्र भारत का। तो जब भारत स्वतंत्र हुआ तो सबसे पहले गवर्नर जनरल जो बने थे वह लॉर्ड माउंटबेटन बने थे, लेकिन यह भारतीय नहीं अंग्रेज थे। और भारतीय की अगर बात करें कि स्वतंत्र होने के बाद भारत का वैसा कौन व्यक्ति था जो गवर्नर जनरल बना, तो वह थे सी राज गोपालाचारी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम वायसराय तथा अंतिम गवर्नर जनरल कौन था? तो प्रथम वायसराय और अंतिम गवर्नर जनरल की अगर बात करेगा तो वह थे लॉर्ड कैनिंग। नेक्स्ट, भारत आने वाला प्रथम अंग्रेज कौन था? तो भारत आने वाले प्रथम अंग्रेज थे रॉल्फ फिच। कौन थे दोस्तों? रॉल्फ फिच थे भारत आने वाले पहले अंग्रेज। नेक्स्ट, राष्ट्रपति कौन बने भारत आजाद होने के बाद? तो वो बने थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। 1950 से बासठ तक यह राष्ट्रपति के पद पर बने रहे थे। नेक्स्ट, उपराष्ट्रपति कौन बने? तो उपराष्ट्रपति बने थे डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। और महिला राष्ट्रपति की अगर बात करेगा तो वह थी प्रतिभा देवी सिंह पाटिल। प्रतिभा देवी सिंह पाटिल जी थी भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति थी। और पुरुष राष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। अगर मुस्लिम राष्ट्रपति की बात करें तो वह थे डॉक्टर जाकिर हुसैन। तो यहाँ से कई क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो सारे क्वेश्चन को आप ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री कौन बने? तो प्रधानमंत्री स्वतंत्र भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू। और महिला प्रधानमंत्री की अगर बात करेगा तो वह थी इंदिरा गांधी, जो कि छियासठ में बनी थी, उन्नीस सौ छियासठ में। नेक्स्ट, उप प्रधानमंत्री कौन बने? सरदार वल्लभ भाई पटेल। स्वतंत्र भारत के प्रथम उप प्रधानमंत्री कौन थे? सरदार वल्लभ भाई पटेल। अब प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन बने? मोरारजी देसाई। जब इंदिरा गांधी की एक बार बीच में सरकार गिर जाती है तो उसी के बीच में मोरारजी देसाई जो है प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री बनते हैं। नेक्स्ट, महाबलीपुरम के मंदिर पल्लव राजवंश के समय स्थापित हुए थे। तो महाबलीपुरम के मंदिर जो है वह पल्लव राजवंश के समय में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट, कोदाईकनाल पालनी पर्वत श्रेणी में स्थित है। तो कोदाईकनाल कहाँ स्थित है? पालनी पर्वत श्रेणियों में स्थित है। नेक्स्ट, भारत में पहली निर्वाचित लोकसभा अप्रैल उन्नीस सौ बावन में अस्तित्व में आई थी। तो भारत में सबसे पहली चुनाव जो है उन्नीस सौ बावन में हुई और इसी समय जो सबसे प्रथम लोकसभा है वह जो है अस्तित्व में आई थी। नेक्स्ट, ए टेलीफोन के आविष्कारक अलेक्जेंडर ग्राहम बेल हैं। तो आप लोग जानते हैं टेलीफोन का आविष्कार किनके द्वारा किया गया है? अलेक्जेंडर ग्राहम बेल के द्वारा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लॉन टेनिस में ग्रांड स्लैम टाइटल जीतने वाला प्रथम भारतीय खिलाड़ी रामनाथन कृष्णन हैं। तो लॉन टेनिस में ग्रांड स्लैम टाइटल जीतने वाले प्रथम भारतीय खिलाड़ी कौन थे? रामनाथन कृष्णन। नेक्स्ट, पृथ्वी का प्राकृतिक उपग्रह चंद्रमा है। तो पृथ्वी का एकमात्र प्राकृतिक उपग्रह कौन है? चंद्रमा है। नेक्स्ट, दाभोल विद्युत परियोजना महाराष्ट्र में है। तो दाभोल विद्युत परियोजना कहाँ है? महाराष्ट्र में स्थित है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान के अनुच्छेद 14 के क में विधि के समक्ष समानता का वाक्यांश ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है। तो इसके कहने का मतलब है कि हमारे जो विधि के समक्ष समता के कहने का मतलब है कि हमारा जो विधि, हमारा जो नियम है उसके समक्ष जो है सभी को समान अधिकार दिया गया है। कोई भी हमारे संविधान के अनुसार अमीर गरीब नहीं है। और यह जो है अनुच्छेद 14 के क में वर्णित है और यह जो नियम है वह ब्रिटेन के संविधान से लिया गया है। तो विधि के समक्ष समानता का वाक्यांश कहाँ से लिया गया है? ब्रिटेन से। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागासाकी पर दूसरी बार बम 9 अगस्त 1945 को गिराया गया था। तो ये तो है दूसरी बार। पहली बार जो बम गिराया गया था वह था हिरोशिमा पर और वह 6 अगस्त को गिराया गया था। तो 6 अगस्त 1945 को पहला बार बम गिराया गया था और उसके तीन दिन बाद 9 अगस्त 1945 को नागासाकी पर दूसरा बार बम गिराया गया। पहला बार 6 अगस्त को गिराया गया और हिरोशिमा पर, दूसरा बार 9 अगस्त को। नेक्स्ट क्वेश्चन, ग्रहों का सूर्य के चारों ओर घूमने का कारण गुरुत्वाकर्षण बल है। तो ग्रह जो है सूर्य के चारों ओर जो घूम रहे हैं वह गुरुत्वाकर्षण बल के कारण घूम रहे हैं। नेक्स्ट, लेड भंडारित बैटरियों में सल्फ्यूरिक अम्ल प्रयुक्त होता है। तो लेड भंडारित जो बैटरियां होती है उनमें कौन सा अम्ल का प्रयोग किया जाता है? सल्फ्यूरिक अम्ल का। नेक्स्ट, प्रकाश संश्लेषण के दौरान प्रकाश ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरित होता है, बदलता है। तो प्रकाश ऊर्जा को पेड़ पौधा जो है अवशोषित करता है और उसे रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित कर देता है। नेक्स्ट, कर्नाटक कॉफी उत्पादन में अग्रणी राज्य है। तो कॉफी उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है? कर्नाटक। और कॉफी जो है वह पौधे के बीज से प्राप्त होता है। नेक्स्ट, प्रथम पंचवर्षीय योजना उन्नीस से छप्पन में लाया गया था और जिसका मुख्य लक्ष्य था सिंचाई एवं कृषि का विकास करना। तो प्रथम पंचवर्षीय योजना का मुख्य लक्ष्य क्या था? सिंचाई एवं कृषि का विकास करना, और यह उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन के बीच में लाया गया था। नेक्स्ट, दक्षिण भारत को जीतने के लिए मलिक काफूर को अलाउद्दीन खिलजी ने भेजा था। अलाउद्दीन खिलजी का यह सेनापति था और मलिक काफूर को हजार दिनारी के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि इन्हें एक हजार दिनार में खरीदा गया था और मलिक काफूर एक हिंदू हिजड़ा थे। तो इसे जो है दक्षिण भारत को जीतने के लिए अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा इन्हें भेजा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, उमरा ए चहलगाना का गठन इल्तुतमिश के द्वारा किया गया था। तो उमर ए चहलगाना का गठन इल्तुतमिश के द्वारा किया गया था और इसमें 40 तुर्क सरदार जो है वह रहा करते थे। नेक्स्ट, कुषाणों का निवास स्थान उत्तर पश्चिम चीन था। तो कुषाण कहाँ रहते थे? उत्तर पश्चिम चीन के क्षेत्रों में। नेक्स्ट, साइलेंट वैली परियोजना केरल में है। तो शांत घाटी या साइलेंट वैली जिसे कहा जाता है वह कहाँ है? केरल में है। नेक्स्ट, ओरेबिले का संबंध अरविंद घोष से है। ओरेबिले का संबंध किससे है? अरविंद घोष से। नेक्स्ट, नागालैंड की राजकीय भाषा अंग्रेजी है। भारत का एकमात्र राज्य नागालैंड है जहां की राजकीय भाषा इंग्लिश है, अंग्रेजी है। नेक्स्ट, सूरत अधिवेशन 1907 की अध्यक्षता रास बिहारी घोष के द्वारा किया गया था। तो सूरत अधिवेशन जो 1907 में हुआ उसकी अध्यक्षता किसके द्वारा किया गया था? रास बिहारी घोष के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1923 में गठित स्वराज पार्टी के प्रथम अध्यक्ष चितरंजन दास थे, सी आर दास, सी आर दास थे। इन्हें सी आर दास के नाम से भी जाना जाता है। तो 1923 में जो स्वराज पार्टी का गठन हुआ उसके प्रथम अध्यक्ष कौन बने? चितरंजन दास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक विलियम जोन्स थे। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल के संस्थापक कौन थे? William Jones. नेक्स्ट, मैं एक क्रांतिकारी के रूप में कार्य करता हूं, जवाहरलाल नेहरू का कथन है। किसने कहा था कि मैं एक क्रांतिकारी के रूप में कार्य करता हूं? तो यह जवाहरलाल नेहरू के द्वारा यह कथन कहा गया था। नेक्स्ट, चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा संपत्ति के मूल अधिकार को विधिक अधिकार के रूप में घोषित कर दिया गया है या परिणित यानी बदल दिया गया है, परिणित कर दिया गया है। तो पहले जो संपत्ति का अधिकार होता था वह मूल अधिकार होता था, मौलिक अधिकार होता था, जबकि इसे चौवालीसवें संविधान संशोधन 1978 के द्वारा इसे विधिक अधिकार के रूप में शामिल कर दिया गया। नेक्स्ट, भारत में शंकुधारी वन हिमालय की अधिक ऊंचाइयों पर पाई जाती है। तो भारत में शंकुधारी वन कहाँ पाई जाती है? हिमालय की अधिक ऊंचाइयों पर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लू वायरस के कारण होता है। फ्लू जो है किसके कारण होता है? वायरस के कारण होता है। नेक्स्ट, ब्रोमीन अधातु साधारण ताप पर द्रव रूप में पाई जाती है। तो ब्रोमीन एक ऐसा अधातु है जो कि साधारण ताप पर द्रव रूप में पाया जाता है। तो यहाँ से दो क्वेश्चन बनते हैं, वैसा कौन सा धातु है, धातु पूछेगा तो पारा और अधातु पूछेगा तो ब्रोमीन हो जाएगा, जो कि साधारण ताप पर द्रव के रूप में पाया जाता है। नेक्स्ट, तिरुचिरापल्ली कावेरी नदी के किनारे बसा है। तो तिरुचिरापल्ली कौन से नदी के किनारे है? कावेरी नदी के किनारे है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तारपीन का तेल चीड़ नामक पेड़ से मिलता है। तो तारपीन का तेल कहाँ से निकाला जाता है दोस्तों? चीड़ के पेड़ से निकाला जाता है। नेक्स्ट, अर्जुन पुरस्कार की राशि पांच लाख रुपया है। तो इसे ये गलत हो गया दोस्तों, इस बार बदल दिया गया है, तो आप देख लीजिएगा शायद दस लाख या पंद्रह लाख कर दिया गया है। अर्जुन पुरस्कार का जो राशि है उसे बदल करके पांच लाख से, तो इसे आप देख लीजिएगा करंट अफेयर्स में, ये अब नहीं रहा पांच लाख। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत डार्विन ने दिया था। तो नेचुरल सिलेक्शन का सिद्धांत किनके द्वारा दिया गया था? डार्विन के द्वारा। नेक्स्ट, थर्ड वर्ल्ड का प्रयोग विकासशील देश के संबंध में किया जाता है। जैसे अभी भारत जो है विकासशील देश है, तो इसे आप थर्ड वर्ल्ड के नाम से भी पुकार सकते हैं या इसे थर्ड वर्ल्ड भी आप कह सकते हैं। तो विकासशील देशों के लिए थर्ड वर्ल्ड शब्द का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट, नेपाल का झंडा दोहरे त्रिभुज के रूप में है। तो दोहरे त्रिभुज के रूप में किस देश का झंडा है? तो नेपाल का झंडा है। नेक्स्ट, ग्रीनविच यूके इंग्लैंड में स्थित है। तो ग्रीनविच रेखा जो है जहां से मानक टाइम लिया गया है वह यूके में है, यूनाइटेड किंगडम में, जो कि इंग्लैंड में पड़ता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाइटेनिक की मुख्य अभिनेत्री केट विंसलेट थी। तो टाइटेनिक जो फिल्म आई थी उसकी मुख्य जो हीरोइन थी, अभिनेत्री थी, वह कौन थी? केट विंसलेट थी। नेक्स्ट, चोल राजा राजेंद्र प्रथम को गंगोई कॉडन कहा जाता था। चोल राजा राजेंद्र प्रथम जो थे उनका अन्य नाम गंगोई कॉडन भी था। नेक्स्ट, प्लास्टर ऑफ पेरिस के जमने में निर्जलीकरण की प्रक्रिया अपनाई जाती है। तो प्लास्टर ऑफ पेरिस के जमने में कौन सी प्रक्रिया अपनाई जाती है? निर्जलीकरण की। नेक्स्ट, गांधी जी और लाल बहादुर शास्त्री का जन्म दो अक्टूबर को हुआ था। तो ये दो ऐसे व्यक्ति हैं जिनका जन्म दिवस जो है एक ही दिन है। गांधी जी और लाल बहादुर शास्त्री, इन दोनों का जन्म दो अक्टूबर को हुआ, लेकिन गांधी जी का जन्म दो अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर में, जबकि लाल बहादुर शास्त्री का जन्म दो अक्टूबर उन्नीस सौ चार ईस्वी में हुआ था।
नेक्स्ट, मध्य प्रदेश सर्वाधिक मात्रा में सागवानी लकड़ी का उत्पादन करता है। तो सागवानी लकड़ी का उत्पादन सबसे अधिक जो है वह एमपी में होता है, मध्य प्रदेश में होता है। नेक्स्ट, डब्ल्यूटीसी के ध्वस्त के समय न्यूयॉर्क शहर का मेयर रूडी गुलियानी थे। तो जिस समय डब्ल्यूटीसी ध्वस्त हो रहा था वह टाइम था 11 सितंबर 2001, 11 सितंबर 2001 को जब डब्ल्यूटीसी जो न्यूयॉर्क शहर का डब्ल्यूटीसी था वह ध्वस्त हो रहा था, उस समय न्यूयॉर्क शहर के मेयर कौन थे? रूडी गुलियानी थे। तो नाम याद रखिएगा। नेक्स्ट, डेक्टिलोलॉजी शारीरिक विकलांगों को सूचित किया जाता किया जाता है। तो ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है। डेक्टिलोलॉजी जो है एक सांकेतिक भाषा है जो शारीरिक विकलांग जो व्यक्ति रहते हैं उनके अध्ययन के लिए यूज किया जाता है। नेक्स्ट, एक शाकाहारी को शरीर के लिए आवश्यक फास्फोरस जो है वह दूध से प्राप्त होता है। तो एक जो शाकाहारी व्यक्ति है उसे फास्फोरस अपने शरीर में कहाँ से मिलता है? तो वह दूध से मिलता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसोहाइट रेखा नक्शे में समवर्षा युग्मक बिंदु है। तो एसोहाइट जो है वैसे नक्शे को दर्शाता है जो समवर्षा यानी समान वर्षा जहां होता है। नेक्स्ट, अनुच्छेद दो सौ सड़सठ का संबंध आकस्मिकता निधि से है। तो अनुच्छेद दो सौ सड़सठ का संबंध किससे है? आकस्मिकता निधि से है। नेक्स्ट, मोडवेट को अप्रैल 1986 में लागू किया गया था। तो मोडवेट को कब लागू किया गया? अप्रैल 1986 में। नेक्स्ट है, heavy vehicles factory Avadi Tamil Nadu में स्थित है। तो भारी वाहनों का फैक्ट्री हैवी व्हीकल्स फैक्ट्री यानी भारी वाहनों का जो फैक्ट्री है वह कहाँ है? अवाडी तमिलनाडु में स्थित है। अवाडी एक जगह है जो कि तमिलनाडु चेन्नई में है, वही जो है भारी वाहनों का फैक्ट्री है। नेक्स्ट, बादशाह अकबर द्वारा 16वीं शताब्दी में दीन ए इलाही धर्म प्रारंभ किया गया था। तो दीन ए इलाही धर्म किनके द्वारा प्रारंभ किया गया? अकबर के द्वारा, और कब? 16वीं शताब्दी में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बौद्ध धर्म से संबंधित अर्धगोलाकार अंत्येष्टि स्तूप कहलाता है। तो अर्धगोलाकार तरह का जो बना हुआ था है चित्र, वह स्तूप को कहा जाता है बौद्ध धर्म है। Next question, Lala Lajpat Rai Simon commission के विरुद्ध प्रदर्शन में पुलिस बर्बरता के शिकार हुए थे। लाला लाजपत राय के द्वारा ही कहा गया था नारा, साइमन कमीशन वापस जाओ, लाला लाजपत राय के द्वारा। और इसी साइमन कमीशन के विरुद्ध में लाला लाजपत राय को लाठियों से पीट पीट कर बुरा हाल कर दिया गया था, जिसके कुछ दिन के बाद इनकी मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर सिद्धार्थ है। तो भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर कौन है? सिद्धार्थ। नेक्स्ट, भारत सेवक समाज की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले ने 1905 ईस्वी में किया था। तो भारत सेवक समाज की स्थापना किनके द्वारा किया गया? गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा 1905 ईस्वी में किया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मृदंग दो मुंह वाला ढोलक होता है। तो मृदंग किसे कहा जाता है? दो मुंह वाले ढोलक को। नेक्स्ट, हिंदी उन्नीस सौ उनचास से संघ की राजभाषा है। तो हिंदी जो है संघ की राजभाषा कब से है? उन्नीस सौ उनचास ईस्वी से है। नेक्स्ट, आधुनिक हिंदी का जनक भारतेंदु हरिश्चंद्र को माना जाता है। तो आधुनिक हिंदी का जनक किसे माना जाता है? भारतेंदु हरिश्चंद्र को। नेक्स्ट, विटामिन बी तथा सी जल में विलय होते हैं। तो आप जानते हैं कि विटामिन बी और सी जल में घुलनशील होते हैं, जबकि विटामिन ए, डी, ई और के ये चार विटामिन जो है यह वसा में घुलनशील होते हैं। तो दोनों को याद रखिएगा, दोनों क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि वसा में कौन से विटामिन घुलनशील होते हैं और जल में कौन से विटामिन घुलनशील होते हैं। तो जल में बी तथा सी होते हैं, जबकि वसा में ए, डी, ई और के विटामिन घुलनशील होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीसीजी का टीका यक्षमा, जिसे कि टीबी रोग के नाम से जानते हैं, उसके प्रतिरोध के लिए लगाया जाता है। नेक्स्ट, नेत्रदान में कॉर्निया का दान किया जाता है। कहा जाता है कि कितने व्यक्ति अप, मैंने अपना आंख दान कर दिया, तो आंख में जो दान किया जाता है हिस्सा, वह कॉर्निया का भाग होता है, कॉर्निया का दान किया जाता है। नेक्स्ट, शांति निकेतन की स्थापना रविंद्रनाथ ठाकुर ने की थी। तो शांति निकेतन की स्थापना किनके द्वारा की गई? रविंद्रनाथ ठाकुर के द्वारा। नेक्स्ट, क्लोरोफिल की उपस्थिति के कारण पत्तियों का रंग हरा होता है। तो याद रखिएगा, पत्तियों का रंग जो हरा होता है वह क्लोरोफिल की उपस्थिति के कारण होता है, जबकि मनुष्य का खून जो है हीमोग्लोबिन के कारण लाल होता है। नेक्स्ट, भारत के प्रथम क्रिकेट कप्तान सी के नायडू थे। तो भारत के प्रथम क्रिकेट कप्तान कौन थे? C K Naidu. Next, Goa Mandovi नदी के किनारे है। मांडोवी लिखा हुआ है दोस्तों, तो मांडवी इसे पढ़ सकते हैं आप। तो गोवा कौन नदी का किनारे है? मांडवी नदी के किनारे स्थित है। नेक्स्ट, नोबेल पुरस्कार 1901 ईस्वी में आरंभ किया गया था। तो 1901 ईस्वी से जो है नोबेल पुरस्कार दिया जाने लगा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अग्नाशय द्वारा सामान्य कार्य नहीं किए जाने के कारण मधुमेह रोग उत्पन्न होता है। होता क्या है कि अग्नाशय के द्वारा ही इंसुलिन जो है स्रावित होता है, और जब इंसुलिन स्रावित नहीं होता है तो मधुमेह रोग उत्पन्न हो जाता है। तो वही बोल रहा है कि अग्नाशय के द्वारा सामान्य कार्य नहीं किए जाने पर मधुमेह का मधुमेह नामक रोग हो जाता है। नेक्स्ट, इस्लाम धर्म के प्रवर्तक पैगंबर मोहम्मद साहब 570 ईस्वी में पैदा हुए थे। तो इस्लाम धर्म के जो जन्मदाता हैं, प्रवर्तक हैं पैगर पैगंबर मोहम्मद साहब, उनका जन्म जो है 570 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट, प्रसिद्ध संत शेख सलीम चिश्ती का कब्र फतेहपुर सिकरी में है। और फतेहपुर सिकरी कहाँ है दोस्तों? उत्तर प्रदेश में है। तो प्रसिद्ध संत जो थे शेख सलीम चिश्ती, उनका कब्र या दरगाह भी कर सकते हैं जिन्हें, वह कहाँ है? फतेहपुर सिकरी में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौर्य भारत का प्राचीनतम राजवंश है। तो भारत का अगर सबसे प्राचीनतम राजवंश कोई है तो वह है मौर्य वंश। नेक्स्ट, तुलसीदास अकबर के समकालीन थे। तो तुलसीदास जो थे वह किनके समकालीन थे? तो अकबर के समकालीन थे। नेक्स्ट, ब्रिटिश प्रधानमंत्री सर क्लीमेंट एटली के समय भारत ने स्वतंत्रता प्राप्त की थी। तो भारत के आज़ादी के समय अंग्रेज, सॉरी दोस्तों, भारत के आज़ादी के समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो वह थे sir Clement Attlee. Next question है, दिल्ली के लाल किले के अंदर मोती मस्जिद का निर्माण औरंगजेब ने करवाया था। यहाँ से दो क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ये मैं पहले भी बता चुका हूँ। पहला क्वेश्चन पूछा जाता है दोस्तों कि आगरा के ताजमहल में मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? तो वह करवाया था शाहजहां। लेकिन दिल्ली के लाल किला के अंदर मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया? तो वह करवाया था औरंगजेब ने। तो याद रखिएगा दोनों क्वेश्चन। नेक्स्ट, गोल्जी पिंडों का मुख्य कार्य श्रवण होता है। तो गोल्जी काय पिंडों का मुख्य कार्य क्या होता है? श्रवण होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि द्वितीय विश्व युद्ध उन्नीस सौ उनचालीस से 45 के बीच में लड़ा गया है और इसके समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे? तो इस समय ब्रिटेन के प्रधानमंत्री थे विंस्टन चर्चिल और विंस्टन चर्चिल के द्वारा ही महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर भी कहा गया है। तो यह भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया एग्जाम में कि महात्मा गांधी को अर्धनग्न फकीर किनके द्वारा कहा गया था? तो वह ब्रिटेन के प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल के द्वारा कहा गया था, जो कि द्वितीय विश्व युद्ध के समय इंग्लैंड के प्रधानमंत्री थे। और द्वितीय विश्व युद्ध के समय विंस्टन चर्चिल जो है वहां के प्रधानमंत्री रहे थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतरिक्ष में किसी यान को भेजने वाला प्रथम देश सोवियत संघ था, जिसे यूएसएआर है। सोवियत संघ को यूएसएआर के नाम से भी जाना जाता है। तो अंतरिक्ष में इन्होंने ही सबसे पहले अपना यान भेजा था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्लोब पर भारत की स्थिति 8 डिग्री 4 मिनट और 37 डिग्री 6 मिनट है, उत्तरी अक्षांश के बीच में स्थित है। उत्तरी अक्षांश मतलब इस तरह से कहने का मतलब अक्षांश के बोल रहा है तो ऐसे ऐसे दोस्तों कि इस तरफ से जो भारत की लंबाई है वह 8 डिग्री 4 मिनट से 37 डिग्री 6 मिनट तक है, तो इसे आप याद रखिएगा। नेक्स्ट है, भारत में स्वर्ण उत्पादन में कोलार जो कि कर्नाटक राज्य में है, राज्य का एकाधिकार है, यानी सोना का सबसे उत्पादन अधिक जो है भारत में वह कर्नाटक के कोलार में किया जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, चौरी चौरा कांड 5 फरवरी 1922 को असहयोग आंदोलन के संबंध असहयोग आंदोलन के दौरान हुआ था। चौरी चौरा कांड था क्या दोस्तों? तो इसमें एक अंग्रेजों की पुलिस कोठी में आग लगा दी गई थी और जिसमें कई अंग्रेज जल गए थे और इसी कारण जो है गांधी जी असहयोग आंदोलन को वापस ले लिए थे क्योंकि असहयोग आंदोलन में हिंसा हो गई थी। नेक्स्ट, 1911 में लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के काल में बंगाल का विभाजन निष्प्रभावी हुआ था। तो बंगाल का विभाजन निष्प्रभावी कब हुआ? 1911 में, जबकि बंगाल का विभाजन हुआ कब था? 1905 में लॉर्ड कर्जन के समय और लॉर्ड हार्डिंग के समय उन्नीस सौ ग्यारह में बंगाल का विभाजन जो है निष्प्रभावी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोबर गैस प्लांट से मीथेन गैस उत्पन्न होता है। तो गोबर गैस प्लांट से कौन सा गैस उत्पन्न होता है? Methane gas. Next, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 370 का संबंध जम्मू तथा कश्मीर के विशेष राज्य का दर्जा से है, जो कि 370 को हटा दिया गया है इस बार। नेक्स्ट, निदेशक सिद्धांतों का प्रमुख उद्देश्य देश में सामाजिक तथा आर्थिक प्रजातंत्र स्थापित करना है। तो निदेशक सिद्धांतों का प्रमुख उद्देश्य क्या है? कि देश में सामाजिक तथा आर्थिक प्रजातंत्र स्थापित हो। नेक्स्ट, एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में अनुवांशिक सूचना का स्थानांतरण डीएनए के द्वारा होता है। अगर पिता में कोई अनुवांशिक गुण है तो वह बेटा में अगर अनुवांशिक गुण जा रहा है तो वह डीएनए के द्वारा ही जाता है। नेक्स्ट, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का मुख्य उद्देश्य निर्यात को प्रोत्साहन देना है। तो अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का प्रमुख उद्देश्य क्या है? निर्यात को प्रोत्साहन देना। नेक्स्ट, गल्फ स्ट्रीम महासागरीय दबाव से उत्पन्न हो, होती है। तो गल्फ स्ट्रीम कैसे उत्पन्न होती है दोस्तों? महासागरीय दबाव से। नेक्स्ट, मिश्रित अर्थव्यवस्था का अर्थ है सार्वजनिक तथा निजी क्षेत्रों का सह अस्तित्व, यानी मिश्रित अर्थव्यवस्था में सार्वजनिक क्षेत्र तथा निजी क्षेत्र दोनों मिल करके कार्य करते हैं। नेक्स्ट, आंसू गैस का रासायनिक नाम क्लोरोएसिटोफिनोन है। तो जिसे आंसू गैस कहा जाता है उसका रासायनिक नाम क्या है? क्लोरोएसिटोफिनोन। नेक्स्ट, ईस्वी सन उन्नीस सन ग्यारह सौ बानवे में पृथ्वीराज चौहान की पराजय हुई थी और ग्यारह सौ बानवे में आप जानते हैं कि तराइन का द्वितीय युद्ध लड़ा गया था और इस तराइन के द्वितीय युद्ध में मोहम्मद गौरी के द्वारा पृथ्वीराज चौहान को पराजित कर दिया गया था और ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन का प्रथम युद्ध हुआ था जिसमें पृथ्वीराज चौहान जीते थे और उसमें मोहम्मद गौरी की हार हुई थी। तो आप इसे याद रखिएगा दोनों को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्यमेव जयते अथर्ववेद के मुंडकोपनिषद से उद्धृत है यानी लिया गया है। तो सत्यमेव जयते जो शब्द है वह कहाँ से लिया गया है? अथर्ववेद के मुंडकोपनिषद से लिया गया है। नेक्स्ट, सबसे पहले बिक्री कर लगाने वाला शासक चंद्रगुप्त मौर्य था। तो सबसे पहले बिक्री कर अगर कोई लगाया था तो वह कौन थे? चंद्रगुप्त मौर्य थे। नेक्स्ट, विश्व का सबसे बड़ा हवाई अड्डा जेद्दाह है।
तो विश्व का सबसे बड़ा हवाई अड्डा कहाँ स्थित है? जद्दाद में स्थित है। नेक्स्ट, रविन्द्रनाथ टैगोर को साहित्य के लिए 1913 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। नोबेल पुरस्कार 1901 में प्रारंभ हुआ और 1913 में रविन्द्रनाथ टैगोर को नोबेल पुरस्कार दिया गया था, जो कि प्रथम भारतीय थे। तो प्रथम भारतीय जिन्हें कि नोबेल पुरस्कार दिया गया वह कौन थे? रविन्द्रनाथ टैगोर थे, जिन्हें 1913 में दिया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मौस्की शिलालेख आंध्र प्रदेश में है। तो मौस्की शिलालेख कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधे में पत्ती प्रश्वसन का कार्य करती है। तो पौधे में जो है श्वसन अगर लिया जाता है तो वह पौधे के किस भाग से लिया जाता है? तो पत्ती से लिया जाता है। नेक्स्ट है, गांधी जी ने दांडी अभियान 12 मार्च 1930 को नमक कानून को भंग करने के लिए चलाया था। तो दांडी मार्च कब चलाया गया? 12 मार्च 1930 को गांधी जी के द्वारा नमक कानून को भंग करने के लिए चलाया गया था। नेक्स्ट है, एम एस सुब्बालक्ष्मी एकमात्र भारतीय संगीतकार हैं जिसने संयुक्त राष्ट्र संघ के समक्ष गाना गाया था। यानी यूएनओ में गाना गाने वाली एकमात्र भारतीय संगीतकार कौन थी? तो वह थी एम एस सुब्बालक्ष्मी। तो इनका नाम है आप याद रखिएगा। नेक्स्ट है, जातक बौद्धों का पवित्र ग्रंथ है। तो जातक जो है किसका प्रमुख ग्रंथ है? तो वह बौद्धों का एक पवित्र ग्रंथ है जातक। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अजंता चित्रण गुप्त कला की है। तो अजंता कौन सी कला की है? तो चित्रण गुप्त कला की है। नेक्स्ट, कुंभ मेला 12 वर्षों के बाद आयोजित होता है। तो कुंभ मेला जो लगता है वह कितने दिनों के बाद लगता है? 12 वर्षों के बाद। नेक्स्ट, शुद्ध सोना 24 कैरेट का होता है, ये आप लोग जानते होंगे। तो शुद्ध सोना कितना कैरेट का होता है? 24 कैरेट का। नेक्स्ट है, नामचे बरुआ हिमालय पर्वत का शिखर असम में स्थित है। तो नामचे बरुआ कहाँ है? असम में स्थित है और यह हिमालय पर्वत का ही एक शिखर है। नेक्स्ट है, राज्यारोहण का विस्तृत विवरण अथर्ववेद में मिलता है। तो किसी राज्य में किस तरह से राजा को बैठाना है उसका जो विशेष वर्णन है वह अथर्ववेद से प्राप्त होता है। नेक्स्ट है, परावैज्ञानिक किरणों को सर्वप्रथम जोहान विल्हेल्म रीटर ने देखा था। तो आप रीटर भी सिर्फ याद रख सकते हैं। तो परावैज्ञानिक किरणों को सबसे पहले किसने देखा था? जोहान विल्हेल्म रीटर ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता का पतन नगर लोथल है। तो सिंधु घाटी का जो पतन नगर, पतन नगर बंदरगाह को कहा जाता है। तो बंदरगाह कौन था सिंधु घाटी सभ्यता का? वह था लोथल। नेक्स्ट है, कृष्णदेवराय विजयनगर के राजा थे। तो कृष्णदेवराय कहाँ के राजा थे? विजयनगर के। नेक्स्ट, राजस्थान की खेतड़ी परियोजना तांबा के लिए प्रसिद्ध है। तो राजस्थान का खेतड़ी किस लिए प्रसिद्ध है? तांबा के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट, कलिंग पुरस्कार यूनेस्को द्वारा दिया जाता है। तो कलिंग पुरस्कार किसके द्वारा दिया जाता है? यूनेस्को के द्वारा। नेक्स्ट, मैक संख्या का संबंध वायुयान की गति से है। तो वायुयान की गति जो है वह किससे मापी जाती है? मैक संख्या में मापी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तजाकिस्तान की राजधानी दुशांबे है। तो तजाकिस्तान की राजधानी कहाँ है दोस्तों? दुशांबे, नाम याद रखिएगा आप। नेक्स्ट, भारतीय संविधान में नीति निर्देशक तत्वों का उद्देश्य लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना करना है, जो संविधान के भाग चार में स्थित है। तो इसे आप याद रखिएगा। तो भारत भारतीय संविधान के में जो नीति निर्देशक तत्व है वह उसका उद्देश्य मुख्य रूप से यह है कि लोक कल्याणकारी राज्य की स्थापना हो, जो कि हमारे संविधान के भाग चार में स्थापित है। नेक्स्ट, विषुवत रेखा पर स्थित किसी स्थान पर अक्षांश जीरो डिग्री है। तो विषुवत रेखा पर अगर अक्षांश की बात की जाए तो कितना होगा? Zero degree. Next question की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोर्टलैंड सीमेंट के प्रमुख संघटक लाइम, सिलिका और एलुमिना है। तो पोर्टलैंड सीमेंट किससे मिलकर बने होते हैं? लाइम, सिलिका और एलुमिना से मिलकर बने होते हैं। नेक्स्ट, सोल्डर टीन और सीसा का मिश्र धातु है। तो सोल्डर जिसमें बल्ब बल्ब हम लोग लगाते हैं वो किसका मिश्र धातु है? टीन और सीसा का। नेक्स्ट, इंसुलिन पेनक्रियाज द्वारा स्रावित होता है। पेनक्रियाज अग्नाशय का ही इंग्लिश वर्ड है दोस्तों, तो अग्नाशय को इंग्लिश में पेनक्रियाज बोला जाता है और इसी से इंसुलिन जो है वह स्रावित होते रहती है। जब अग्नाशय अच्छे से काम नहीं करता है तो मधुमेह रोग हमारे शरीर में हो जाता है। नेक्स्ट, एस्कर्बिक अम्ल स्कर्वी रोग के निवारण के लिए काम आता है। तो एस्कर्बिक एसिड जो है स्कर्वी रोग के लिए निवारण के लिए काम आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भगत सिंह को 23 मार्च 1931 को फांसी दी गई थी। तो भगत सिंह को फांसी कब दी गई? 23 मार्च 1931 को। Next, college of the India Mutiny को सैयद अहमद खान ने लिखा है। तो college of the India Mutiny के लेखक कौन है? सैयद अहमद खान है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय गान प्रथम बार 27 दिसंबर 1911 को कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। तो यहाँ से दोनों क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि राष्ट्रीय गान सर्वप्रथम किस अधिवेशन में गाया गया, तो कलकत्ता अधिवेशन में, और कब गाया गाया गया, तो 27 दिसंबर 1911 को गाया गया था। नेक्स्ट, उत्तराखंड राज्य की राजधानी देहरादून है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान का अनुच्छेद 85 राष्ट्रपति को लोकसभा भंग करने की शक्ति प्रदान करती है। तो लोकसभा को भंग कौन कर सकता है दोस्तों? राष्ट्रपति कर सकता है, और यह अनुच्छेद पचासी के तहत राष्ट्रपति को शक्ति प्रदान है। नेक्स्ट, प्रेशर कुकर में साग जल्दी बनने का कारण पानी का क्वथनांक बढ़ जाता है, अधिक हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ज्ञानपीठ पुरस्कार प्राप्त करने वाले प्रथम महिला साहित्यकार आशापूर्णा देवी थी। तो आशापूर्णा देवी को सबसे पहले ज्ञानपीठ पुरस्कार जो है साहित्य के क्षेत्र में दिया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, होयसल भवन कला का सर्वोत्तम उदाहरण द्वार समुद्र से मिलता है। नेक्स्ट है, भूमंडल पर कर-, कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच का अवस्थित क्षेत्र उष्ण कटिबंध कहलाता है। मकर रेखा और कर्क रेखा इन दोनों के बीच का जो क्षेत्र होता है उसे उष्ण कटिबंध क्षेत्र कहा जाता है। नेक्स्ट, राज्यारोहण समारोह का विवरण अथर्ववेद में मिलता है, अभी ऊपर क्वेश्चन आया था। नेक्स्ट है, रविन्द्रनाथ टैगोर ने 1901 में शांति निकेतन की स्थापना की थी और 1901 से ही नोबेल पुरस्कार का प्रारंभ हुआ, जबकि रविन्द्रनाथ टैगोर को 1913 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंतो जापान का मूल धर्म है। तो जापान का मूल धर्म क्या है दोस्तों? सिंतो है। नेक्स्ट, एवरेस्ट को नेपाल में सागर माथा के नाम से जाना जाता है। तो एवरेस्ट को नेपाल में सागर माथा, जबकि तिब्बत में इसे कोमोलंगमा के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, अब तक 12वीं लोकसभा की अवधि सबसे न्यूनतम रही है। तो अगर पूछेगा कि लोकसभा की सबसे न्यूनतम अवधि कब रही है, तो वह 12वीं लोकसभा की अवधि जो है सबसे न्यूनतम रही है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय राजमार्ग एन एच सेवन भारत के 7 राज्यों से होकर गुजरती है। तो एन एच सेवन जो है कितने राज्यों से गुजरती है? 7 राज्यों से। नेक्स्ट, प्रोटेस्टेंट आंदोलन मार्टिन लूथर द्वारा प्रारंभ किया गया था। तो प्रोटेस्टेंट आंदोलन जो है किनके द्वारा आरंभ किया गया? मार्टिन लूथर के द्वारा आरंभ किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, wings of fire, wings of fire किसकी आत्मकथा है या विंग्स ऑफ फायर आत्मकथा के लेखक कौन है? तो इनके लेखक हैं डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम। तो इनके बारे में आप लोग जानते होंगे डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के बारे में, इन्हीं के द्वारा विंग्स ऑफ फायर जो है आत्मकथा लिखी गई थी। नेक्स्ट है, डी दिवस वह दिन है जब मित्र सेनाएं नॉर्मांडी में उतरी। तो नॉर्मांडी में जब उतरी थी मित्र सेनाएं देश, तो उसे डी डे के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट है, केंद्रीय खाद्य तकनीकी अनुसंधान संस्थान मैसूर कर्नाटक में स्थित है। तो केंद्रीय खाद्य तकनीकी अनुसंधान संस्थान कहाँ है? मैसूर कर्नाटक में। नेक्स्ट, भारत में जूट का सर्वाधिक उत्पादन पश्चिम बंगाल में होता है। तो भारत में जूट का सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? पश्चिम बंगाल में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ब्लाइट रोग का संबंध आलू से है। तो ब्लाइट जिसे अंगमारी रोग भी कहा जाता है, तो उसका संबंध किससे है? आलू से है। नेक्स्ट, भारत में हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन को माना जाता है। तो भारत में हरित क्रांति के जनक किन्हें माना जाता है? एम एस स्वामीनाथन को। नेक्स्ट है, सार्क, सार्स जो है विषाणु द्वारा फैलाया जाता है। तो सार्स जो रोग है वह वायरस के द्वारा फैलाए जाने वाला एक रोग है। नेक्स्ट, चंद्रगुप्त मौर्य की राजधानी पाटलिपुत्र थी। तो चंद्रगुप्त मौर्य की राजधानी कहाँ थी? पाटलिपुत्र। नेक्स्ट, भारत में राज्यसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या 250 होती है। तो राज्यसभा में अधिकतम सदस्यों की संख्या कितनी होती है? 250। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोने के आभूषण बनाते समय उसमें तांबा मिलाई जाती है। सोने का आभूषण, अगर सोने जो है शुद्ध सोना वह 24 कैरेट का होता है, अगर 24 कैरेट का जो है कोई आभूषण बना दिया जाएगा तो वह इतना तन्य होता है कि धूप में आते ही वह गल जाएगा, इसीलिए उसके जब आभूषण बनाए जाते हैं तो उसमें तांबे का जो है मिश्रण मिलाया जाता है। नेक्स्ट है, विश्व में सबसे बड़ी खाड़ी मैक्सिको की खाड़ी है। यह क्वेश्चन पहले भी आ चुका है। नेक्स्ट, विश्व की सबसे ऊंची मुक्त रूप से खड़ी हुई संरचना सीएन टावर है। तो विश्व में ऊंची सबसे जो है मुक्त रूप से खड़ी हुई अगर कोई टावर है तो वह है सीएन टावर। नेक्स्ट है, भारत की तटीय भाग की लंबाई 7516.5 किलोमीटर है, यानी 7516.5 किलोमीटर है। नेक्स्ट है, बांग्लादेश का सृजन 1971 में हुआ था, यानी बांग्लादेश जो अलग हुआ था कब हुआ था? 1971 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुयानों के टायर में हीलियम गैस भरे जाते हैं। हीलियम गैस चूंकि हल्के होते हैं इसीलिए वायुयानों के टायर में यह भरे जाते हैं। नेक्स्ट, सहारा मरुस्थल उत्तरी अफ्रीका में स्थित है। सहारा मरुस्थल पूरा विश्व का सबसे बड़ा मरुस्थल है जो कहाँ है? उत्तरी अफ्रीका में है। नेक्स्ट है, बाबर मुगल साम्राज्य का संस्थापक था। तो मुगल साम्राज्य की स्थापना जो है किसके द्वारा किया गया था? बाबर के द्वारा। नेक्स्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड जो है 13 अप्रैल 1919 को हुई थी, तो इसे याद रखिएगा आप। नेक्स्ट है, फुटबॉल का ब्लैक पर्ल पेले को कहा जाता है। तो फुटबॉल का ब्लैक पर्ल किसे कहा जाता है? पेले को। नेक्स्ट, मूत्र में स्रवण को बढ़ाने वाली औषधि डायूरेटिक कहलाता है। तो मूत्र में स्रवण को जो बढ़ाने वाली औषधि होती है उसे क्या कहा जाता है? डायूरेटिक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय रुपये को अब तक तीन बार जो है अवमूल्यन हो चुका है। तो कब कब हुआ है? उन्नीस सौ उनचास में पहली बार, दूसरी बार उन्नीस सौ छियासठ में और तीसरी बार उन्नीस सौ इक्यानवे में। तो तीन बार भारत रुपयों का जो है अब, अब तक अवमूल्यन हो चुका है। नेक्स्ट है, पेनिसिलिन फफूंदी से उत्पन्न होती है। तो पेनिसिलिन किससे उत्पन्न होती है? फफूंदी से। नेक्स्ट, केंद्रीय औषधि अनुसंधान लखनऊ में स्थित है। तो केंद्रीय औषधि अनुसंधान कहाँ है? लखनऊ में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोपाल हरि देशमुख लोकहितवादी के नाम से जाने जाते हैं। तो गोपाल हरि देशमुख को जो है लोकहितवादी के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट, कांचीपुरम पल्लवों की राजधानी है। तो कांचीपुरम किसकी राजधानी है दोस्तों? पल्लवों की। नेक्स्ट, भारत में प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र जो था वह था बंगाल गजट, जो कि 1780 ईस्वी में प्रकाशित हुआ था। तो भारत में प्रकाशित होने वाला पहला समाचार पत्र कौन था? बंगाल गजट था। नेक्स्ट, बारदोली सत्याग्रह 1928 में हुआ था। तो बारदोली सत्याग्रह कब हुआ? 1928 में। नेक्स्ट, नॉर्वे की राजधानी ओस्लो है। तो नॉर्वे की राजधानी कहाँ है दोस्तों? ओस्लो है, तो इनकी राजधानी याद रखिएगा। नेक्स्ट है, हिमालय नवीन बलित पर्वत का उदाहरण है। तो हिमालय कैसा पर्वत है? नवीन बलित पर्वत है। नेक्स्ट, राज्यसभा एक अस्थायी सदन है। तो राज्यसभा के बारे में आप बताए थे आप लोगों को कि राज्यसभा कभी भंग नहीं होता है, इसीलिए इसे अस्थायी सदन के नाम से भी जाना जाता है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय राष्ट्रपति का आपात अधिकार अनुच्छेद तीन सौ बावन में वर्णित है। तो राष्ट्रपति जो है अनुच्छेद तीन सौ बावन के तहत जो है आपात लगा सकते हैं। नेक्स्ट है, कालीबंगा भारत के राजस्थान राज्य में स्थित है। कालीबंगा जो है सिंधु घाटी सभ्यता से संबंधित है और यह भारत के राजस्थान राज्य में स्थित है। नेक्स्ट, मेगा मेगास्थनीज चंद्रगुप्त मौर्य के शासन में भारत आया था। तो मेगास्थनीज किसके शासन में भारत आया? चंद्रगुप्त मौर्य के शासनकाल में। प्लीहा को ब्लड बैंक कहा जाता है। तो प्लीहा को जो है मानव शरीर का ब्लड बैंक की भी कहा जाता है। नेक्स्ट, पीच ब्लैड जो है यूरेनियम का अयस्क है। तो यूरेनियम का अयस्क क्या है? पीच ब्लेंड है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, सेशेल्स हिंद महासागर में अवस्थित है। तो सेशेल्स कहाँ स्थित है? एक द्वीप है जो कि हिंद महासागर में स्थित है। नेक्स्ट है, सबसे लवणीय सागर मृत सागर है। तो सबसे लवण जो पाया जाता है ज्यादा वह मृत सागर में पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रथम विद्युत रेलवे की शुरुआत 1925 में हुई थी। तो प्रथम विद्युत रेलवे, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, विद्युत रेलवे की शुरुआत सबसे पहले कब हुई? 1925 में। नेक्स्ट, मैथिली शरण गुप्त को प्रथम राष्ट्रकवि होने का गौरव प्राप्त हुआ। तो सबसे पहले राष्ट्रकवि कौन हुए? मैथिली शरण गुप्त। नेक्स्ट, ओजोन परत की मोटाई मापने वाली इकाई डॉबसन है। तो ओजोन परत की मोटाई जो मापी जाती है उसकी जो इकाई है वह क्या है? डॉबसन है। नेक्स्ट है, हिडकल परियोजना घटप्रभा नदी पर है। तो हिडकल परियोजना कौन सी नदी पे है? घटप्रभा नदी पे है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरु नानक देव का जन्म चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था। आप जानते हैं चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में सिख के पहले गुरु गुरु नानक का जन्म तलवंडी नामक स्थान पर हुआ था। नेक्स्ट, सोते समय रक्त दाब घट जाता है। तो हमारे शरीर का ब्लड प्रेशर जो है जब हम सोते हैं तो वह घट जाता है। नेक्स्ट है, फ्रांसीसी क्रांति सत्रह सौ नवासी ईस्वी में शुरू हुई। तो फ्रांसीसी क्रांति शुरू कब हुई दोस्तों? सत्रह सौ नवासी में। नेक्स्ट, नेपोलियन बोनापार्ट फ्रांस का निवासी था। तो नेपोलियन बोनापार्ट कहाँ के निवासी था? फ्रांस का निवासी था। नेक्स्ट है, मोहम्मद बिन तुगलक ने अपनी राजधानी दिल्ली से देवगिरी, जिसे कि दौलताबाद के नाम से भी जाना जाता था, वहां हस्ताक्षरित किया था। तो एमबीटी के बारे में जानते हैं आप, मोहम्मद बिन तुगलक के बारे में। इसे पगला बादशाह, रक्त पिपासु कई नामों से जाना जाता है और इन्होंने ही अपनी राजधानी दिल्ली से देवगिरी हस्तांतरित किया था।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, संध्या तारे का उदय उत्तरी ध्रुव को निरूपित करता है। तो संध्या तारे का उदय किसे निरूपित करता है? उत्तरी ध्रुव को। नेक्स्ट, भारत के साथ पुर्तगाली ने सर्वप्रथम व्यापार संबंध बनाए थे। तो भारत के साथ सबसे पहले अगर कोई व्यापार करना प्रारंभ किया था तो वह थे पुर्तगाली लोग। नेक्स्ट, मनुष्य के शरीर में सबसे छोटा ग्रंथि पिट्यूटरी ग्रंथि होता है। तो मानव शरीर के सबसे छोटा ग्रंथि कौन सा है? पिट्यूटरी ग्रंथि। नेक्स्ट, कालाहारी रेगिस्तान दक्षिण पश्चिम अफ्रीका में है। तो कालाहारी रेगिस्तान कहाँ है? दक्षिण पश्चिम अफ्रीका में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है हम लोगों का, रुपये का सिक्का भारत में पहली बार शेरशाह सूरी के द्वारा जारी किया गया था। तो सबसे पहले भारत में जो है रुपये का सिक्का किसके द्वारा चलाया गया? शेरशाह सूरी के द्वारा। नेक्स्ट, समुद्र पृथ्वी की सतह का लगभग इकहत्तर परसेंट है, यानी कि हमारा जो पूरा पृथ्वी है उसका इकहत्तर परसेंट भाग में समुद्र ही समुद्र है, पानी ही पानी है। नेक्स्ट, महान विधि निर्माता मनु को माना जाता है। तो विधि के महान निर्माता किसे माना जाता है? मनु को माना जाता है। नेक्स्ट, फ्लोरेंस नाइटिंगेल का नाम क्रीमियन युद्ध से संबंधित है। तो क्रीमियन युद्ध से संबंधित किनका नाम है? फ्लोरेंस नाइटिंगेल का। क्रीमियन युद्ध कब लड़ा गया? अठारह सौ चौवन से छप्पन के बीच में लड़ा गया था। तो चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान राजस्थान में है जो टाइगर के लिए प्रसिद्ध है। तो रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान कहाँ है? राजस्थान में, और जिस किसके लिए प्रसिद्ध है? टाइगर के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट, लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय ने 1911 में भारत की राजधानी से कलकत्ता से दिल्ली हस्तांतरित किया था। तो भारत की राजधानी कलकत्ता से दिल्ली कब हस्तांतरित किया गया? 1911 में हस्तांतरित किया गया था। और किनके द्वारा? तो लॉर्ड हार्डिंग द्वितीय के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट, टीपू सुल्तान की राजधानी श्रीरंगपट्टनम थी। तो टीपू सुल्तान की राजधानी कहाँ थी? श्रीरंगपट्टनम। नेक्स्ट, तमसो मा ज्योतिर्गमम श्री ऋग्वेद ऋग्वेद से ली गई है। तो यह जो यह लाइन जो है तमसो मा ज्योतिर्गमम, यह शब्द कहाँ से लिया गया है? ऋग्वेद से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पनडुब्बी का आविष्कार डेविस बुशनेल ने किया था। पनडुब्बी का, पनडुब्बी का आविष्कार किसने किया? डेविस बुशनेल ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सिंधु घाटी सभ्यता 2500 ईस्वी पूर्व के पास थी। तो सिंधु घाटी सभ्यता कब से? 2500 ईस्वी पूर्व से। नेक्स्ट, भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? बहादुर शाह जफर द्वितीय था, जो कि अठारह सौ सत्तावन के क्रांति के समय जिन्हें देखने को मिलता है और इसे रंगून भेज दिया जाता है। तो भारत का अंतिम मुगल सम्राट कौन था? बहादुर शाह जफर द्वितीय। नेक्स्ट, अकबर का राजस्व मंत्री टोडरमल था। जो अकबर का जो वित्त मंत्री था, राजस्व मंत्री था, वह कौन था? टोडरमल था। नेक्स्ट, संसद द्वारा अनुमोदन होने पर भी राष्ट्रीय आपातकाल छह माह तक लागू रह सकता है। अगर संसद के द्वारा अनुमोदन अनुमोदन हो भी गया फिर भी जो है आपातकाल छह माह तक लागू रह सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान की व्याख्या करने का अंतिम अधिकार सर्वोच्च न्यायालय को है। तो संविधान का जो व्याख्या है वह करने का अंतिम अधिकार अगर दिया गया किसी को तो वह सर्वोच्च न्यायालय को, सुप्रीम कोर्ट को दिया गया है। नेक्स्ट है, जीका वायरस का वाहक एडिस मच्छर है। तो जीका वायरस का वाहक क्या है? एडिस मच्छर। मानव शरीर में जल की मात्रा 80 परसेंट होती है। मानव शरीर में जल की मात्रा कितनी होती है दोस्तों? 80 परसेंट होती है। मनुष्य के शरीर में सबसे छोटी ग्रंथि पिट्यूटरी ग्रंथि है, यह पहले भी आ चुका है, तथा सबसे बड़ी ग्रंथि की अगर बात करें तो वह लीवर है, जिसे यकृत भी कहा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम लोग चलते हैं। हम लोगों का नेक्स्ट क्वेश्चन है कि श्वेत रक्त कणिकाओं का निर्माण अस्थिमज्जा, लिम्फोनोड तथा प्लीहा में होता है। तो अस्थिमज्जा में होता है श्वेत रक्त कणिकाओं का भी निर्माण, जिसे कि लिम्फोनोड तथा प्लीहा ये दोनों जगह पे होता है। श्वेत रक्त डब्ल्यूबीसी का निर्माण होता है और आरबीसी का भी निर्माण आप लोग जानते हैं कि अस्थिमज्जा में ही होता है। तो ये दोनों आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एयर इंडिया में विमान चालक बनने वाली पहली महिला सौदामिनी देशमुख है। तो एयर इंडिया में पहली विमान चालक महिला कौन थी? सौदामिनी देशमुख। नेक्स्ट, हिमालय के सर्वोच्च शिखर माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई 8850 मीटर है। तो माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितना है? 8850 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे लंबी नदी गंगा तथा सबसे चौड़ी नदी ब्रह्मपुत्रा है। तो भारत की सबसे लंबी नदी की बात करेगा तो गंगा है और चौड़ी ब्रह्मपुत्रा है। नेक्स्ट, वन महोत्सव की शुरुआत 1950 ईस्वी में के एम मुंशी के द्वारा किया गया था। तो वन महोत्सव की शुरुआत किसके द्वारा? के एम मुंशी के द्वारा 1950 में। नेक्स्ट, आटाकामा मरुस्थल दक्षिण अमेरिकी देश चिली में अवस्थित है। तो आटाकामा मरुस्थल कहाँ है? दक्षिण अमेरिकी देश चिली में अवस्थित है। नेक्स्ट, 180 डिग्री देशांतर रेखा को अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा के नाम से भी जाना जाता है। तो अंतर्राष्ट्रीय तिथि रेखा किसे कहा जाता है? 180 डिग्री देशांतर रेखा को। नेक्स्ट है, इंसुलिन हार्मोन रक्त में ग्लूकोज की मात्रा नियंत्रित रखता है, यानी शर्करा की मात्रा को नियंत्रित कौन रखता है? इंसुलिन। और जब इंसुलिन जो है स्रावित नहीं होने लगता है अग्नाशय के द्वारा तो शर्करा की मात्रा बढ़ जाती है और मधुमेह रोग उत्पन्न हो जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी के विषुवत रेखा पर सूर्य का प्रकाश सर्वदा समान होता है। तो पृथ्वी के कौन सा ऐसा जगह है जहां सूर्य का प्रकाश सदैव समान रहता है? तो वह है विषुवत रेखा। नेक्स्ट, जब राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति दोनों का पद रिक्त हो तो भारत के मुख्य न्यायाधीश राष्ट्रपति के रूप में कार्य करता है। अगर हमारे देश में राष्ट्रपति का पद और उपराष्ट्रपति का पद दोनों का पद अगर रिक्त हो तो उनके जगह पे हमारे सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस होते हैं वह राष्ट्रपति के रूप में कार्य करते हैं। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, साइलेंट वैली केरल में है, मौन घाटी के नाम से जिसे जाना जाता है, पहले भी क्वेश्चन आया, यह केरल में है। नेक्स्ट, हुंडू प्रपात स्वर्ण रेखा नदी पर स्थित है और स्वर्ण रेखा नदी कहाँ है? रांची में है, झारखंड में है। नेक्स्ट, यूनेस्को कलिंग पुरस्कार प्रदान करता है। तो यूनेस्को जो है कौन से पुरस्कार प्रदान करता है? कलिंग पुरस्कार प्रदान करता है। नेक्स्ट, अंतरिक्ष में प्रवेश करने वाली प्रथम महिला कौन थी? तो वह थी वेलेंटीना तेरेस्कोवा। तो नाम याद रखिएगा महिला का, वेलेंटीना तेरेस्कोवा, जो पहली महिला थी जो अंतरिक्ष में प्रवेश की थी। नेक्स्ट, असत्य फल अंडाशय एवं फूल के अन्य भागों से तथा सत्य फल केवल अंडाशय से उत्पन्न होता है। तो असत्य फल की बात करेगा तो असत्य फल जो है वह अंडाशय के अलावा जो है फूल के अन्य भागों से भी प्राप्त होता है, लेकिन जो सत्य फल है वह केवल अंडाशय से उत्पन्न होता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुप्त वंश साहित्यिक कृतियों के संरक्षण के लिए विख्यात था। तो गुप्त वंश किस लिए विख्यात था? साहित्यिक कृतियों के लिए, साहित्यिक कृतियों के संरक्षण के लिए विख्यात था। नेक्स्ट, डर्मेटोलॉजी त्वचा एवं इसकी बीमारियों का अध्ययन होता है। तो त्वचा एवं इसकी बीमारियों का अध्ययन क्या कहलाता है? डर्मेटोलॉजी कहलाता है। नेक्स्ट, मदर टेरेसा विश्वविद्यालय कोडाईकनाल तमिलनाडु में स्थित है। तो मदर टेरेसा विश्वविद्यालय कहाँ है? कोडाईकनाल तमिलनाडु में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वास्को डिगामा चौदह सौ अंठानवे में कालीकट पर पहुंचा था। तो वास्को डिगामा सबसे पहले भारत आया चौदह सौ अंठानवे ईस्वी में, कालीकट, केरल के कालीकट बंदरगाह पे भारत आया था। नेक्स्ट, अलबरूनी महमूद गजनबी, महमूद गजनी के साथ भारत आया था। तो अलबरूनी जो है किसके शासनकाल का था? महमूद गजनी के शासनकाल का था। नेक्स्ट, पंडवानी छत्तीसगढ़ में प्रचलित लोक नृत्य है। तो छत्तीसगढ़ का प्रमुख लोक नृत्य कौन है? पंडवानी है। नेक्स्ट, अष्टछाप के संस्थापक स्वामी विठ्ठलनाथ थे। तो अष्टछाप के संस्थापक कौन थे? स्वामी विठ्ठलनाथ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीसा का लीनिंग टावर इटली में स्थित है। तो पीसी, पीसा का लीनिंग टावर कहाँ है? इटली में है। नेक्स्ट, कोलकाता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना लॉर्ड वेलेजली ने किया था। तो कोलकाता में फोर्ट विलियम कॉलेज की स्थापना किसने की? लॉर्ड वेलेजली ने की। नेक्स्ट, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 28 फरवरी को मनाया जाता है। तो राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? 28 फरवरी को। नेक्स्ट, संसद के दो अधिवेशनों का समयांतर 6 माह से अधिक नहीं होना चाहिए, यानी 6 माह के अंदर अंदर संसद का जो है बैठना, संसद को जरूरी जो है सदन में बैठना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैला आंचल के लेखक फणीश्वर नाथ रेणु हैं। तो मैला आंचल जो है किनके द्वारा लिखित है? फणीश्वर नाथ रेणु के द्वारा। नेक्स्ट, डोलड्रम निम्न दाब वाला क्षेत्र है। तो निम्न दाब वाले क्षेत्र को क्या कहा जाता है? डोलड्रम कहा जाता है। नेक्स्ट, खेतरी जो है तांबा के लिए प्रसिद्ध है, जो कि राजस्थान में है, यह पहले भी क्वेश्चन आया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, स्वतंत्रता समानता तथा बंधुत्व शब्द जो है फ्रांसीसी क्रांति से संबंधित है, यानी फ्रांसीसी क्रांति से इसे लिया गया है। नेक्स्ट, दांते इटली के पुनर्जागरण काल के कवि हैं। तो दांते कब के कवि हैं? इटली के पुनर्जागरण काल के यह कवि हैं। नेक्स्ट, चंद्रगुप्त ने अपने जीवन के अंतिम दिनों में भद्रबाहु से जैन धर्म की शिक्षा ली थी। तो चंद्रगुप्त ने अपने जीवन के जब उनके अंतिम समय थे तो भद्रबाहु के द्वारा, भद्रबाहु से उन्होंने जैन धर्म की शिक्षा ली थी। नेक्स्ट, विजयनगर साम्राज्य के संस्थापक हरिहर और बुक्का थे। तो विजयनगर की स्थापना जो है वह हरिहर और बुक्का के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट है, हनुमंत राव की सिफारिश का संबंध उर्वरक उद्योग से है। तो हरिवंश, हनुमंत राव की सिफारिश का संबंध किससे है? उर्वरक उद्योग से है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महात्मा गांधी दक्षिण अफ्रीका से 1915 में लौटे थे। तो महात्मा गांधी जो है दक्षिण अफ्रीका से कब लौटे? 1915 में, और सबसे पहले अपना प्रथम सत्याग्रह 1917 में चंपारण में किए थे। तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तालीकोटा का युद्ध 1565 ईस्वी में लड़ा गया था। इसी तालीकोटा के युद्ध को राक्षस तगड़ी के युद्ध के नाम से भी जाना जाता है, जो कि विजयनगर और बहमनी साम्राज्य के बीच में लड़ा गया था 1565 ईस्वी में। नेक्स्ट, हीलियम ईंधन तत्व नहीं है। तो हीलियम जो है वह ईंधन तत्व नहीं है। नेक्स्ट, रेगिस्तानों के बादल निम्न आर्द्रता के कारण नहीं बरसते हैं। तो रेगिस्तान में अगर बादल लगता भी है तो निम्न आर्द्रता होने के कारण वह नहीं बरसते हैं। नेक्स्ट, पेट्रोलियम प्रोपेन और ब्यूटेन के जटिल मिश्रण होते हैं। तो पेट्रोलियम जो है प्रोपेन और ब्यूटेन के जटिल मिश्रण हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की पहली महिला air vice marshal P Bandopadhyay है। तो भारत की पहली महिला एयर वाइस मार्शल कौन है? पी बंदोपाध्याय है। नेक्स्ट, डॉपलर प्रभाव ध्वनि से संबंधित है। तो डॉपलर प्रभाव किससे संबंधित है दोस्तों? वह ध्वनि से संबंधित है। नेक्स्ट, व्हाइट हॉल रोड में लंदन में स्कॉटलैंड यार्ड का कार्यालय में स्थित है। तो व्हाइट हॉल रोड जो है वह स्कॉटलैंड यार्ड का कार्यालय में स्थित है, जो कि लंदन में है। नेक्स्ट, फ्यूहरर की उपाधि हिटलर को दी गई थी। यह पहले भी क्वेश्चन आ चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत पाक के बीच में शिमला समझौता 1972 में हुआ था। तो भारत और पाक के बीच में शिमला समझौता कब हुआ? 1972 में हुआ। नेक्स्ट, सारनाथ पिलर मौर्य कला की वस्तु का नमूना है। तो सारनाथ पिलर जो है वह कौन कला का है? मौर्य कला का है। नेक्स्ट, कानपुर से अठारह के क्रांति के नेता नाना साहब थे। तो कानपुर से अठारह सत्तावन की क्रांति का नेतृत्व किसने किया? नाना साहब ने किया। नेक्स्ट, अरावली पर्वतमाला पश्चिम में गुजरात से उत्तर में दिल्ली तक फैला हुआ है। तो अरावली पर्वतमाला का फैलाव जो है पश्चिम में अगर बात करें तो गुजरात से लेकर के उत्तर में दिल्ली तक यह पर्वतमाला फैला हुआ है, जो कि भारत का सबसे प्राचीन पर्वतमाला है और यह भारत का ही नहीं पूरे विश्व का सबसे प्राचीन पर्वतमाला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेम्स बॉन्ड नामक प्रसिद्ध जासूसी कथा के रचनाकार इयान फ्लेमिंग थे। तो जेम्स बॉन्ड नामक प्रसिद्ध जासूसी कथा के लेखक कौन थे? Ian Fleming. Next, wax museum London में है। तो वैक्स म्यूजियम कहाँ है दोस्तों? लंदन में। नेक्स्ट, पहले गोवा में पुर्तगीजों का शासन था। तो आप जानते हैं कि आज़ादी के बाद भी कई सालों तक पुर्तगालियों के द्वारा गोवा को गुलाम बनाया रह गया और गोवा जो है 1961 में जाकर आज़ाद हुआ। तो पहले गोवा में किसका अधीन था? पुर्तगालियों का। नेक्स्ट, प्रसिद्ध उपन्यास आधे अधूरे के लेखक मोहन राकेश है। तो आधे अधूरे के लेखक कौन है? मोहन राकेश है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटीन के निर्माण के लिए आधारभूत इकाई अमीनो अम्ल है। तो प्रोटीन के निर्माण के लिए आधारभूत इकाई क्या है? अमीनो अम्ल। नेक्स्ट, नेक्स्ट श्रीहरिकोटा आंध्र प्रदेश में स्थित है। तो श्रीहरिकोटा कहाँ है? आंध्र प्रदेश में। नेक्स्ट, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? एनी बेसेंट थी। तो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम महिला अध्यक्ष अगर पूछेगा तो वह कौन थी? एनी बेसेंट थी। नेक्स्ट, नारियल के भ्रूण को हम लोग खाते हैं। तो नारियल के कौन से भाग लोग भाग को खाते हैं हम लोग? तो भ्रूण को खाते हैं। योग दर्शन के प्रतिपादक पतंजलि हैं। तो योग दर्शन के प्रतिपादक कौन है? पतंजलि।